हाँ जी, गुड इवनिंग। तो फॉरेक्स का फर्स्ट पार्ट हुआ और बहुत बच्चों का कहना है कि सर बीच में गैप नहीं होना चाहिए, बस ख़त्म हो गया है यार। ठीक है, ये लास्ट पार्ट है फॉरेक्स का और टाइम लगेगा, ऐसा नहीं है कि यार हवा में करवा दूं रिवीजन, हवा में मैं नहीं करवा सकता। पिछली क्लास में हम लोगों ने पिछले रिवीजन वीडियो में कहाँ तक किया था सर? पहला हमने बेसिक्स किया था और उसके बाद हमने फॉरवर्ड कवर किया था और इसके अलावा सर हमने ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज भी, और अब बचा हुआ पोर्शन आज ही के लेक्चर में कंप्लीट हो। तो पहला टॉपिक उठा रहा है आज की क्लास का और जिसका नाम है कवर डील। सर ये कवर डील है क्या, याद दिलाइए, याद दिला रहा हूँ। सपोज कोई बैंक है, जो लिखा आता ना वो ऐसा था यू, ठीक है, मतलब your bank, आपकी बैंक है, और कोई कस्टमर आया आपके पास, ठीक है, और वो आपसे ऐसी करेंसी मांगता है जो हमारे पास इजीली अवेलेबल नहीं है। डॉलर जनरली मिल जाता है, पाउंड्स मिल जाता है, वो हमसे मांग रहा है हांगकांग डॉलर। हे भगवान, हांगकांग डॉलर लाए तो कहाँ से लाए, खैर कहीं से भी ले आएंगे, पर हम किसी कस्टमर को मना क्यों करें? हम कहते हैं कि ठीक है जी, हम इतने का देंगे, और हमने बात कर लिया इस कस्टमर से, राम से, कि हम हांगकांग डॉलर दस लाख आपको dollar seven point, Hong Kong dollar seven मतलब सात रुपया पच्चीस पैसे में एक हांगकांग डॉलर देंगे, आपको चाहिए कितना? बोले हमको चाहिए दस लाख। क्या डिलीवरी उसी दिन देनी होती है? नहीं sir, two plus, T plus two चलता है, टी प्लस टू चलता है। अब हम अरेंजमेंट करने की कोशिश करते हैं, बात हो गई, डील हो चुकी है, और इस डील को मुझे कहीं ना कहीं से तो कवर करना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास तो है नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, मैं कहीं और से खरीदने की कोशिश करूँ, या तो लोकल बैंक के पास गया, मैंने कहा आपके यहाँ हांगकांग डॉलर, बोले नहीं हमारे यहाँ भी कहाँ से मिलेगा भाई, हाँ डॉलर चाहिए तो ले जाओ। मैंने कहा दूसरी बैंक से पता लगा था, दूसरी बैंक से पता लगा, बोले हमारे यहाँ तो मिलता पर बदले में क्या लेकर आना पड़ेगा, डॉलर। और हम खुली पोजीशन नहीं रखते हैं, ये मैंने आपको नोस्ट्रो वोस्ट्रो लोरो में समझाया है क्लास में, और इसके अलावा कैंसिलेशन में भी समझाया कि हम ओपन पोजीशन कभी भी नहीं रखता है कोई भी बैंक, उसको कवर करते हुए चलता है। पर मैं ज़्यादा टेक्निकल शब्द यूज ना करूं तो चल जाए। सर करना क्या है ये बोलो भाई साहब, बस इतना करना है कि इस बैंक को इन दोनों बैंक से कुछ इस तरह से करना है कि इसको एक हांगकांग डॉलर कितने रुपए का पड़ेगा। रुपए क्यों? क्योंकि ये इंडियन बैंक है।
तो सर ये बैंक यहाँ से पहले खरीदेगी डॉलर कितने के हिसाब से, 71 के हिसाब से, हाँ बोलो हाँ। और जब डॉलर मिल जाएगा तो वो दूसरी बैंक से क्या खरीदेगी, हांगकांग डॉलर खरीदेगी, मतलब दूसरी बैंक हमसे डॉलर खरीदेगा, मतलब सर अल्टीमेटली क्रॉस रेट है, क्रॉस रेट, रेट पहचानना आपको आना चाहिए। वही मैंने लिखा है, हम पहले, हम का मतलब बैंक, बैंक पहले डॉलर खरीदेगी किससे, लोकल बैंक से 71 के हिसाब से, और फिर दूसरी बैंक में जाएगी और वहाँ से हांगकांग डॉलर खरीदेगी, पर हमारे पास तो डॉलर है, मतलब दूसरी बैंक हमसे डॉलर खरीदेगी, और आंसर आएगा 12.50। बिड रेट और आस्क रेट आप पहचान लोगे, मुझे पूरी उम्मीद है। और रुपीस पर डॉलर दिया है, हांगकांग डॉलर पर डॉलर चाहिए, और मुझे चाहिए रुपीस पर हांगकांग डॉलर, रुपीस ऊपर आएगा और हांगकांग डॉलर नीचे आना चाहिए, तो 1 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो आंसर कितना आएगा 5.6। यहाँ तक ठीक है। इसको बोला जाता है कवर रेट, तो जिस रेट पे आपने कवर किया, कवर रेट, मतलब यहाँ से उनको हांगकांग डॉलर 5.68 का पड़ा, और आपने तो कस्टमर से पहले ही बात कर लिया था 7.25 के हिसाब से बेचने। इस ट्रांजैक्शन के हिसाब से आपको प्रॉफिट हो गया 15,70,000। That's it. बनाए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, मैंने होमवर्क दे दिया था, इतना आसान क्वेश्चन था। क्या ये टी वाई के सेवन है? तो sir question number 32 please एक बार रफली, रफ में क्या करना, सिंपल सी बात है, वही है, हांगकांग डॉलर कितने में बेचने की बात हुई है, 5.70। अब बदले में क्या, रुपीस। तो यार सबसे पहले डॉलर खरीदना पड़ेगा, मतलब दूसरी बैंक डॉलर बेचेगी और फिर वापस खरीद लेगी, तो 42.85 रेट क्या आएगा, cover rate 42.85 divided by 7.5880, sir आ गया 5.647 के आसपास, मैनेज हो जाएगा ना। देख लोगे इस क्वेश्चन को, ब्रोकरेज वगैरह कुछ है। तो पहले लोकल बैंक से, लोकल बैंक से हम डॉलर खरीदेंगे और फिर वो डॉलर हम बेच के बदले में हांगकांग डॉलर आ जाएगा। एक बार क्रॉस रेट से निकाल लेना, तो उसके बाद आंसर निकाल, सिंपल है, कर लोगे। तो क्वेश्चन नंबर 33 स्किप करवा रहा हूँ, सेम क्वेश्चन है यार, रिपीट क्वेश्चन क्यों। 34 भी सेम क्वेश्चन है, कुछ था ही नहीं, बस वो जो बोलता ना कि यार 4 डेसिमल प्लेसेस तक करना है, 5 तो वैसे करना, उसको मत। क्वेश्चन नंबर 35 अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 35 अच्छा क्वेश्चन है। और क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के 8। देखिए एक बार, यस, इस क्वेश्चन में भी वही बात लिखी है कि आपने अपने कस्टमर को बेच दिया है और इस बार डेनिस क्रोन है, डीके के, डी के के बेच दिया है और कितने रुपए में बेच दिया? Six point five one five zero. आपने अपने कस्टमर को डी के के बेच दिया है six point five one five zero. तो सर कवर तो करना पड़ेगा, यस। अब कवर बोले आप दो जगह से कर सकते हो, या तो आप लंदन से कवर कर सकते हो या तो आप न्यूयॉर्क से कवर कर सकते हो, ठीक है। एक बार लंदन का देखिए क्या, हाँ। अब रेट्स इंपॉर्टेंट है सर, मुंबई लंदन दे रखा है, क्या समझे, क्या समझने की जरूरत है, ये रुपीस है और लंदन में तो पाउंड चलता है, वो बता रहा है पाउंड वन, या फिर क्या बता रहा है सर, वो बताना चाहता है रुपीस पर पाउंड। अगर आप लंदन में जाओगे तो रुपीस पर पाउंड, सर अगर न्यूयॉर्क में जाएँगे तो रुपीस पर डॉलर। लंदन कॉपनहेगन, कॉपनहेगन कहाँ का है सर नहीं मालूम, पर डीके के शब्द लिखा है तो लंदन मालूम है आपको, तो सर ये कहना चाहता है डीके के पर पाउंड, ये कहना चाहता है। तो लंदन में ये लंदन लंदन हो गया और ये न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क हो गया। न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क को अलग लिखूंगा, सबसे पहले लंदन से कवर करके देखिए, मैंने रेट प्रॉपर लिखा लंदन के। ओके, हमारे पास क्या है, रुपया, बदले में क्या खरीदना है, डीके के। पर रुपया से सीधा डीके के नहीं खरीद सकते, रुपया से पहले पाउंड खरीदना पड़ेगा और पाउंड से फिर डीके के खरीदना पड़ेगा। चलो क्रॉस रेट करें, हम पाउंड खरीदेंगे मतलब बैंक पाउंड बेचेगा और बैंक पाउंड वापस खरीदेगा, मतलब हमें डीके के कितने का पड़ा, हमें निकालना रुपीस पर, रुपीस ऊपर है seventy four point three two double zero. Sir divide होता है तो अपोजिट रेट ले लेते थे, नहीं नहीं, अगर एक बार फाइनल हो गया हो गया तो फिर आपको ये वाला रेट लेना पड़ेगा, divided by eleven point four two. तो सर ये आ गया six point five zero seven nine, six point five zero one nine. बस इतने में खरीदोगे, इतने में बेचने की तो बात हो चुकी है। कवर फ्रॉम लंदन ये दिया six point five zero seven nine और six point five one five zero में बेचने की बात कर रहे हैं। तो अगर आप लंदन से करते तो सेवेंटी वन हंड्रेड का प्रॉफिट। अगर न्यूयॉर्क से करते तो फिर वही, पहले हम डॉलर खरीदेंगे फिर दूसरी बैंक डॉलर खरीद लेगी, तो सर डिवाइड हो जाएगा यार। तो ये न्यूयॉर्क वाला हो गया, और यहाँ से खरीदे तो हमें फोर्टी एट हंड्रेड का प्रॉफिट है। कहाँ से कवर करना चाहिए सर? नो डाउट हमें कहाँ से कवर करना चाहिए, लंदन मार्केट से कवर करना आ सकता है कवर डील का क्वेश्चन। एक आगे बढ़े सर, अब टॉपिक का नाम है एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन। इसमें हमने क्या पढ़ा था?
इसमें सर हम लोगों ने ये पढ़ा था कि यार फ्यूचर में डॉलर का रेट बढ़ रहा है, बिल्कुल सही, या डॉलर का रेट कम हो रहा है, या पाउंड का रेट बढ़ रहा है, तो ये कौन से फैक्टर्स है जिससे रेट डिमांड बढ़ जाता है, डिमांड कम हो जाता है, रेट बढ़ जाता है, रेट कम हो जाता है, या एक साल बाद हमको ऐसा लग रहा है कि यार डॉलर का रेट बढ़ेगा, तो कैसे लग रहा है, क्यों लग रहा है, अब वो कैसे पता कि बढ़ सकता है? फैक्टर्स बहुत सारे हो सकते हैं, पर हमारे लिए दो फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है। एक है, एक तो इंटरेस्ट रेट की वजह से और एक है परचेसिंग पावर, मतलब इन्फ्लेशन की वजह से। इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट मैं नहीं पढ़ाऊंगा, वो पढ़ा दिया था क्लास में, आप देख लेना। रिवीजन है तो रिवीजन की तरह से करें। इसका क्वेश्चन है क्या नहीं है? एक आध क्वेश्चन है पर वो इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट का नहीं है, एक्चुअली वो इन्फ्लेशन का क्वेश्चन है। खैर यहाँ की बात, सर इंटरेस्ट रेट क्या बोलता है? इंटरेस्ट रेट ये बोलता कि इंटरेस्ट रेट पैरिटी क्या बोलता? इनका ये कहना भाई सुनो, सपोज इसकी बात करो, आज एक डॉलर है 82 रुपया। इनका ये कहना है कि जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है वो करेंसी फ्यूचर में महंगी हो, वो करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी, that's it. अब परचेसिंग पावर पैरिटी क्या बोलता है, वो सेम बात, लेकिन वो बात इंटरेस्ट की नहीं करता, वो बात किसकी करता है, इन्फ्लेशन की। जहां इन्फ्लेशन का रेट कम होगा वो करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी। वजह बहुत सारी बताया कि इन्फ्लेशन कम है, महंगाई कम है, महंगाई कम है तो वहां की चीजों, वहां की वस्तुओं की डिमांड बढ़ेगी, और डिमांड बढ़ेगी तो समझ गए आप सर, डॉलर रेट भी बढ़ेगा। तो बात सबसे पहले इंटरेस्ट रेट पैरिटी की, और उन्होंने सिर्फ एक एक बात कहा, जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा, जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वो करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी। और ये वाला फॉर्मूला हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और फॉर्मूला कैसे डिराइव हुआ वो आगे करवाया हूं मैंने। It means हमसे पूछा जाता है कि थियोरेटिकल फॉरवर्ड रेट क्या होना चाहिए। F formula spot rate one plus R, one plus R. अब दिक्कत ये है कि जब आप आर और आर ये तो एक जैसे हैं, तो मैंने आपको बताया था अगर यहाँ स्पॉट या फॉरवर्ड रेट रुपीज में है तो यहाँ रुपीज लिखना है, तो रुपीज में है मतलब, मतलब समझा, ये मैंने डेरिवेशन करवाया था, मैंने पैरिटी बनाकर बताया था। देखो इधर से भी इधर से भी इक्वल, वो अभी उतना टाइम नहीं है, मेन है इंपॉर्टेंट है फॉर्मूला। और फॉर्मूला ध्यान से देखना क्या है। मैंने कहा यार यहाँ की बात करो तो यहाँ एक डॉलर कितने रुपए का है, अस्सी रुपए। और इंटरेस्ट रेट इंडिया में कितना है दस परसेंट और यूएस में कितना है दस परसेंट। तो मैंने कहा यार formula spot rate into one plus R divided by one plus R. मैंने बस ये कहा था कि यहाँ हम रुपीज लिखते हैं ना अस्सी रुपया, तो ऊपर भी रेट किसका आएगा, रुपीज का आएगा।
बस, और नीचे तो डॉलर का है। It means आपको ये देखना कि ये कौन सी करेंसी है। सर ये तो रुपीज है, तो ऊपर रेट किसका आएगा? रुपीज का। सर आप तो बोल रहे थे कि यार जिसका रेट दिया वो ऊपर बेटे वो कुछ और था, उसको इसके साथ मिक्स मत करना, ज्यादा दिक्कत है तो ये डेरिवेशन देख लेना, ये डेरिवेशन से समझाया, एक तरीके से समझाया, दूसरे तरीके से समझाया, बहुत तरीके से करवा दिया। क्रक्स इतना है, अगर यहाँ रुपीज है तो ऊपर रुपीज। एग्जाम्पल के लिए ये है अस्सी रुपया पच्चीस पैसे स्पॉट रेट, और इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट है इंडिया का, यूएस का, और सिक्स मंथ फॉरवर्ड। तो सर इसको आधा कर देंगे, यस। ऊपर यहाँ अस्सी रुपया लिखा तो ऊपर रुपया का रेट आएगा, हालाँकि बारह परसेंट की जगह कितना ले लेंगे, छह परसेंट, पांच परसेंट। ये जो फॉरवर्ड रेट निकलेगा ये एक्चुअल वाला नहीं है, ये है थियोरेटिकल वाला। गुड सर, मजा आया। उसके बाद और एग्जाम्पल करवाया है, तो अब एग्जाम्पल कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग को लेकर, तो अब हमको आता है कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग, हम उस पर अब टाइम पास नहीं करते। इफेक्टिव को लेकर ये समझाया था। इसमें क्या है यार, हमें स्पॉट मालूम है, हमें फॉरवर्ड मालूम है, हमें यूरोप का रेट ऑफ इंटरेस्ट मालूम है, हमको यूके का नहीं मालूम है। इक्वेशन यही होगा, F is equal to S one plus R one plus. अब इसको मैंने क्या किया था, मैंने कहा यार आपको एफ मालूम है क्या, यस, और ये क्या है सर, ये यूरो है, और एस मालूम है सर, ये भी यूरो है, तो ऊपर यूरो का रेट आएगा बस। तो यूरो कितना है सर, आठ परसेंट छह महीने का कितना आएगा, चार, और ये वाला तो निकल ही जाएगा। ठीक, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकते हैं भाइयों। Okay sir, compound and continuously पे मैं फोकस नहीं कर रहा हूँ, इफेक्टिव पे भी फोकस नहीं कर रहा हूँ, वो बहुत प्रैक्टिस करवाया हूँ। क्लासेस लंबी क्यों जाती है आपको क्या लगता है? इसलिए जाती है क्योंकि हम सोचते ये भी आ सकता है यार, ये भी करवा दो, ये भी करवा दो, ये भी करवा दो, और दो चार तो आप बनवा लेते हो एग्जाम्पल। 55 इंपॉर्टेंट है, 55 देखना पड़ेगा। देखें, स्पॉट रेट दिया है रुपीस पर डॉलर, इंडिया में बारह परसेंट, यूएस में दस percent, one year forward rate मांगता, तो one year forward rate dollar है, रुपीस है, तो ऊपर रुपीस का रेट आएगा। एक साल का बोला है तो सिंपल ये आ गया one year forward rate seventy two point eight zero. ठीक है, अब पूछा प्रीमियम और डिस्काउंट इन डॉलर। अगर मैं बोल रहा हूं यही एफ है, क्या प्रीमियम इन डॉलर निकल सकता है? यस सर, यही एफ है, मतलब थियोरेटिकल एफ यही है, इसके हिसाब से बताओ प्रीमियम निकाल सकते हैं। Seventy two point eight zero divided by seven हो जाएगा सर, हो जाएगा। F minus S divided by S, ये फॉर्मूला आपको पता है, और ये पर एनम निकाला मैंने।
अब बोल रहा है प्रीमियम या डिस्काउंट इन रुपीस, उल्टा formula S minus F divided by F, 1.79% discount in rupees. अब मैं क्या समझाना चाहता हूँ, ध्यान से सुनना। अगर मैं कहता हूँ यार एफ इस इक्वेशन की बात करूँ सर, ये एस को उठाकर यहाँ लिख दूँ, ध्यान से समझना प्लीज। मैंने एफ बाई एस और one plus R one plus R किया, यहाँ 72.80, 71.50। तो वो क्या बताना चाहता है प्लीज आप समझने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो। ये सर स्पॉट रेट है और ये फॉरवर्ड रेट। वो बताना चाहता है कि स्पॉट रेट की अपेक्षा फॉरवर्ड रेट कितना टाइम्स है, मतलब सर प्रीमियम ही तो है। यस प्रीमियम ही तो है। ओके, पता नहीं वीडियो स्टॉप हुआ था। अब मैंने कहा यार या तो ऐसे कर लो, या तो ऐसे भी, ये 1.10 है, या तो ऐसे भी तो कर सकते हैं, ये प्रीमियम ही तो है। यस यही तो है जो हम कर रहे थे। मैं क्यों करवा रहा हूं सुनना। अगर आपको सिर्फ रेट ऑफ इंटरेस्ट दे दे, इंडिया का 12%, यूएस का 10%, और कहेगा बताओ प्रीमियम इन डॉलर, कुछ नहीं, प्रीमियम क्या डॉलर प्रीमियम पर होगा 100%, क्योंकि इंडिया का रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है। अब कितना परसेंट प्रीमियम, तो सर 1.12 डिवाइडेड बाय 1.10 माइनस 1, मुझे एफ माइनस एस की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं सीधा भी कर सकता हूं, इसको लेकर कर सकता हूं, इसके हेल्प से कर सकता हूं, ठीक है। ओके सर, एग्जाम्पल के लिए ये लिखा था, यूएस में रेट है 15%, इंडिया में 20%। बोलो कहाँ का कौन सी करेंसी प्रीमियम पे होगी? सर रेट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ का जाता है? इंडिया का, तो सर डॉलर प्रीमियम पर होगा। यस, कितना सर? 1.20 डिवाइडेड बाय 1.15 माइनस 1, 4.35% पर एनम। ओके, काम आ सकता है। आगे चलो, एग्जाम्पल नंबर 56 भी मुझे करवाना मजबूरी है, आ सकता है, ठीक है। सर स्पॉट रेट दिया है रुपीस पर डॉलर 70, ठीक है। 6 मंथ फॉरवर्ड रेट नहीं मालूम, लेकिन डिस्का-, डिस्काउंट इन रुपीस मालूम है, 6% पर एनम है। तो डिस्काउंट इन रुपीस है तो उल्टा फॉर्मूला है, और डिस्काउंट इन रुपीस दिया 6%, तो ये ट्वेल्व बाई सिक्स को काट दिया सीधा 3%, 100 को भी काट दिया 0.03, और डिस्काउंट याद रखो माइनस में आता है तो मैंने माइनस लिख लिया, लिखना पड़ेगा यहाँ माइनस, क्योंकि मैथ्स के हिसाब से काम हो रहा है। बाकी तो फिर कर लोगे, और करने से फॉरवर्ड रेट कितना आ गया 72.16। सर आप तो 70 डिवाइडेड बाय 0.96 डायरेक्ट भी कर सकते थे, कर सकता था, कर सकता हूं, बताया भी हूं, अभी नहीं बता रहा हूं, अभी टाइम नहीं। तो क्या आप तैयार हो चुके हो आईआरपी के लिए? क्वेश्चन नंबर 36।
पढ़े सर, यूके में रेट ऑफ इंटरेस्ट है साढ़े सात परसेंट और यूएस में साढ़े तीन परसेंट। रेट किसका दिया है सर? डॉलर, अ, पाउंड पर डॉलर दे रखा, पाउंड पर डॉलर। ओके, तो हमें क्या मांग रहा है? हमें सर जून का फॉरवर्ड रेट मांग रहा है। जून का मतलब अप्रैल मई जून, तीन महीने का इक्वेशन बनाया। F is equal to S one plus R one plus R. S पूरा लिखना, करेंसी यहाँ जो लिखते हो ना उसके साथ लिखना। तो सर ये है पाउंड, तो ऊपर रेट किसका आएगा? पाउंड का। कितने महीने का? तीन महीने का। तो साढ़े सात परसेंट है बारह महीने का। Seven point five into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero one eight seven five, और ये करके आ गया point seven six four five. Sir ये निकालने का मतलब क्या? मतलब आएगा covered interest arbitrage. Question number thirty seven मैंने नहीं करवाया था, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट बाद में करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, आ, क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है AFM का? यस। क्या है? टी वाई के फोर। फॉरेक्स लंबा टॉपिक है, लंबा चैप्टर है, टाइम लगता है, पर मेरी कोशिश ये रहेगी कि ये चार पाँच घंटे में ख़त्म हो। दो घंटे तो पिछली क्लास में दे ही दिए, अभी तीन घंटे, तीन साढ़े तीन जितना भी लग जाता, लेकिन यार टाइम लगा तो लगा, लेकिन हो तो गया ना पूरा। पढ़े? Yes. US dollar is selling in India, sir in India अब सर रुपीस पर डॉलर 55.50। इंटरेस्ट रेट इंडिया का दिया है दस परसेंट पर एनम और यूएस का दिया है चार परसेंट पर एनम। बताइए कि डॉलर प्रीमियम पर है कि डिस्काउंट पे है? तो ये देखो कि रेट ऑफ इंटरेस्ट यूएस में कम है कि ज़्यादा? सर कम, डॉलर प्रीमियम पर होगा, क्योंकि जहाँ आईआरपी वही बोलती कि डॉलर प्रीमियम पर होगा। तो पूछ रहा कि बताइए फॉरवर्ड रेट क्या आएगा, उसमें तो हम एक्सपर्ट हैं, पर क्या आएगा? रुपया का रेट दस है तो पाँच परसेंट आंसर आ गया। और क्या पूछ रहा है बताइए प्रीमियम या डिस्काउंट किसके विषय में, ये नहीं बोला है, तो हम किसके विषय में निकालेंगे? डॉलर के विषय, तो डॉलर के विषय में निकाल लेते हैं। ये मालूम है स्पॉट तो हमको दिया हुआ है तो निकल जाएगा फाइव पॉइंट एट सिक्स। सर हम डायरेक्ट भी निकाल सकते थे कि डायरेक्ट भी, ऊपर रेट किसका है इंडिया का one point one zero divided by one point zero four, ऐसे भी निकाल सकते, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नहीं करना, कट करो, सेम क्वेश्चन है, रिपीट क्वेश्चन मैं नहीं करूँगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कट कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पता नहीं मुझे बहुत पसंद है ये क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, इस सॉल्यूशन से मैं खुश नहीं हूँ, हालाँकि और एक क्वेश्चन आईसीएआई ने, मैं एक क्वेश्चन था जिससे मैं खुश नहीं था, सर वो क्वेश्चन कहाँ है? आईसीएआई ने करेक्ट करवा दिया उस क्वेश्चन को, रिवीजन में मैंने किया था, कुछ बच्चों ने बताया कि आईसीएआई ने करेक्ट करवाया हो, तो एक छोटा सा वीडियो बना के डाल दूँगा कि मैं जैसा चाह रहा था कि ये जो वो मार्जिन वाला क्वेश्चन है कि ये मार्जिन सर लास्ट में होना चाहिए क्रॉस रेट के बाद, मैं चाहता भी था वही और वही हो गया सर, पहले पहले था वो, अब उन्होंने ठीक कर लिया। I hope कि बहुत सारे क्वेश्चन ठीक हो गए स्टडी मैट के, अभी स्टडी मटेरियल के बहुत सारे क्वेश्चंस ठीक होने वाले हैं हंड्रेड परसेंट। और सर आपकी ड्यूटी ये रहेगी कि आप इन्फॉर्म करोगे? हाँ मेरी ड्यूटी है ना, मैं इन्फॉर्म करूँगा, आओ तो करे। तो भाई यूएस और फ्रांस का आ, क्या दे रखा है इन्होंने, इंटरेस्ट रेट दे रखा है दोनों जगह। ये कंपाउंडेड एनुअली को मैंने उड़ा दिया, हालाँकि अगर ये कंपाउंडेड एनुअली है तो इसका कुछ और यूज होना चाहिए। आईसीएआई ने जो किया है, मैं कॉन्सेप्ट पे नहीं जा रहा हूँ, कॉन्सेप्ट डिस्कस कर चुका हूँ बहुत अच्छे से, मैं कॉन्सेप्ट पे नहीं जा रहा हूँ, मैं सीधा इसी की कॉन्सेप्ट को उड़ा दो। ओके देखें, रेट दे रखा है हमको F F per dollar, F F per dollar seven point zero, dollar का रेट ऑफ इंटरेस्ट 11.5 और एफ एफ का rate of interest 19.5। F F पर डॉलर फॉरवर्ड रेट निकालना है और डिस्काउंट एफ एफ में निकालना, ठीक है। तो फॉरवर्ड रेट निकालेगी, फॉरवर्ड रेट निकालते हैं। ये F F seven point zero five, ये कौन सा रेट है, स्पॉट। ऊपर एफ एफ का रेट आएगा, एफ एफ का रेट है 19.5 इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, तीन महीने का, और 11.5 इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, तो उस हिसाब से ये आ गया मेरा फॉरवर्ड रेट। दूसरा डिस्काउंट इन एफ एफ बोला है, रेट किसका दिया, डॉलर का उल्टा फॉर्मूला लगेगा सर, एस माइनस एफ वाला, तो मैंने एस माइनस एफ वाला फॉर्मूला लगाया और आंसर आ गया। हालाँकि ये जो डिस्काउंट निकल रहा है ये तीन महीने का, तो उसको मैंने बारह महीने में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। ऐसे कौन सा सिक्स मंथ वाला, सिक्स मंथ वाले में क्या खास बात है, सिक्स मंथ वाले में सर डिस्काउंट दिया, ये अच्छी बात है, ऐसा मैंने एक एग्जांपल करवाई हूँ, सर डिस्काउंट दे दिया है और हमको क्या दिया है साथ में सर, स्पॉट रेट दिया है, स्पॉट रेट दिया, डिस्काउंट दिया, तो इसकी मदद से फॉरवर्ड रेट निकल जाएगा, और स्पॉट रेट और फॉरवर्ड रेट की और इंटरेस्ट रेट की वजह से ये वाला निकल जाएगा। तो पहले क्या निकाले, फॉरवर्ड रेट डिस्काउंट की हेल्प से, और डिस्काउंट कितना है sir, six point three percent, six point three percent. तो मैंने क्या किया, सिक्स पॉइंट थ्री और hundred, six point three into six by twelve divided by hundred, इधर लिखा पॉइंट, और बच्चे माइनस लिखना भूल जाएँगे तो दिक्कत होगी आपको, माइनस लिखना, और फिर तो इसको सॉल्व कर लिया तो आ गया सेवन पॉइंट टू। और फिर ये तो निकाल ही लोगे, इसमें कुछ स्पेशल नहीं है।
वन ईयर वाला सिंपल कवर्ड इंटरेस्ट जो आईआरपी पढ़ क्यों रहे थे? इसलिए पढ़ रहे थे क्योंकि हमको पढ़ना है covered interest arbitrage. Important topic है, इससे क्वेश्चन आते हैं तो अच्छे से करना है इसको। हाँ जी, कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज, सर ये क्या चीज़ है? एग्जाम्पल से समझ में ध्यान से। सर स्पॉट रेट दिया, फॉरवर्ड रेट, सर ये फॉरवर्ड रेट आईआरपी के हिसाब से है कि नहीं? भाई नहीं, ये आईआरपी के हिसाब से नहीं है। हम जो one plus R one plus R करके निकालते वो वाला नहीं, ये एक्चुअल वाला है। बताओ, बस इतना बता दो कि कौन सी करेंसी प्रीमियम पर है। सर डॉलर प्रीमियम पर, अगर डॉलर प्रीमियम पे है तो क्या हमको डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए? यस। उसकी वजह मालूम है, क्योंकि आज इन्वेस्टमेंट करेंगे हम डॉलर में और जब फ्यूचर में डॉलर आएगा ना तो डॉलर महँगा हो रहा है, तो जो डॉलर आएगा विथ इंटरेस्ट वो महँगे में बिकेगा ना यार। एग्री? आज डॉलर इन्वेस्ट किया, यूएस में आज इन्वेस्ट किया, डॉलर महँगा होने वाला है क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है ना यार, डॉलर महँगा होने वाला है। और महँगा क्या महँगा है यार, 61.50 का है। जब डॉलर महँगा है तो भैया क्या चाहोगे सर, आज दीजिए पैसा और जब वापस आए ना तो वापस आए तो कन्वर्ट हो तो 61.50 के हिसाब से मजा जाएगा। तो सर पक्का पक्का आपको यूएस में जाके इन्वेस्ट करना चाहिए, डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए, ताकि एक साल बाद विथ इंटरेस्ट डॉलर आ जाए। ठीक है, तो यहाँ से लग रहा है हमको कि यार डॉलर महँगा हो रहा है, डॉलर प्रीमियम पे है, तो हमको डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए। दूसरा, रेट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ का ज्यादा? इंडिया का। दिल क्या बोल रहा है? इंडिया, इंडिया। दिल ये बोल रहा है इंडिया में इन्वेस्ट करो ना सर, क्या पागल हो गए मतलब यार, इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट, कोई पागल ही है जो ये बोलेगा कि इंडिया में इन्वेस्ट मत करो और यूएस में इन्वेस्ट करो। ये तो ऐसा लग रहा है कि यार इंडिया में इन्वेस्ट करने पे तो यार फायदा है। यहाँ फायदा, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या बोल रहा है कि इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए, और ये क्या बोल रहा है एक्सचेंज रेट डॉलर में इन्वेस्ट कीजिए। बस फाइट यही है कि कहाँ इन्वेस्ट करना। अब दूसरी जगह से बोरो कर लेना, अपोजिट जगह से इन्वेस्ट कहाँ करना, ये इंपॉर्टेंट। तो हमें देखना पड़ेगा कि डॉलर जो प्रीमियम पे है वो कितना परसेंटेज प्रीमियम पे, हमें प्रीमियम इन डॉलर निकालना पड़ेगा, और वो आपको निकालना आता है, जो कि आया ढाई परसेंट। डॉलर में इन्वेस्ट करने से हमें 2.5% का फायदा है, और इंडिया में इन्वेस्ट करने से हमें 4% का डिफरेंस, डिफरेंस ही तो निकाल रहा हूं, 4% का फायदा है। सर ये एक्यूरेट नहीं है, एक्यूरेट नहीं है, आईसीएआई नहीं किया, एक्यूरेट तो मैं पहले करवाया करता था, ये आजकल उस पर टाइम खराब नहीं करता हूँ। ओके चलो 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 वापस आ जाओ, सीधा लिख लो डिफरेंस।
इंडिया में इन्वेस्ट करने पे एक्स्ट्रा कितना मिलेगा? चार परसेंट। और डॉलर में इन्वेस्ट करने पे ढाई percent, two point five percent. तो बोलो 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 sir, India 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 में तो एक्स्ट्रा चार मिल रहा सर, इससे भी ज्यादा है। इसको बोलते हैं interest rate difference, negative interest rate difference. और ये है प्रीमियम इन डॉलर। कौन जीता इसमें से? सर ये जीत गया, इंडिया जीत गया, इंडिया जीत गया तो इंडिया में लगाओ ना यार पैसे। सर पैसे इंडिया में लगाए, उधार कहाँ से? बोले उधार वहाँ से लो, ढाई परसेंट उधार वहाँ से ले लीजिए। That's it. ये सबसे पहला काम है कि आपको डिसीजन लेना है कि हमको कहाँ इन्वेस्ट करना है, कहाँ बोरो। पहले आपको ये निकालना है कि आपको इन्वेस्ट कहाँ करना है और जहाँ इन्वेस्ट करना उसका अपोजिट क्या करोगे, बोरो। लिखना पड़ेगा कि इंटरेस्ट रेट डिफरेंस ज्यादा है किससे, प्रीमियम इन डॉलर से, तो invest in India, borrow from US. Sir तो सिर्फ इतना लिखने से नंबर मिलेगा कि बिल्कुल नहीं। तो, तो आगे चलो, गेन आपको प्रोसेस करके बताना कहाँ से बोरो, यूएस से। तो यूएस से कितना बोरो कर सकते हो? बोले डॉलर वन लाख। तो बोले डॉलर वन लाख से आप स्टार्ट करोगे। अब ये प्रोसेस आपको लिखना पड़ेगा कंप्लीट। का नंबर मिलता है दोस्तों, देख चुका हूँ आप लोगों को। तो एक लाख डॉलर बोरो करेंगे और वहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है सर? वहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है एट परसेंट पर एनम। तो आठ परसेंट पर एनम के लिए एक साल के लिए कर लिया और हमने यूएस में एक साल बाद पैसे चुकाने, कितने चुकाने वो बाद में देखेंगे। आज की बात करो तो आज क्या हुआ सर, एक लाख डॉलर आया तो हमने साठ के हिसाब से कन्वर्ट कर दिया, तो हमारे पास कितना आ गया, साठ लाख रुपया। अब लगाओ इंडिया में पैसा लगा दिया कितने के परसेंट के हिसाब से, बारह परसेंट। ठीक एक साल बाद इंडिया में जो पैसा लगाया है साठ lakh into one point one two interest सहित हमें मिला sixty seven lakh twenty thousand. अब भाई आपको डॉलर चुकाना पड़ेगा, कितना चुकाना पड़ेगा? बोले सर वो छोड़ो, sixty seven lakh twenty thousand जो आया है उसको फॉरवर्ड रेट से कन्वर्ट कर देंगे तो हमारे पास इतना डॉलर आ गया। अब हमको विथ इंटरेस्ट देना है एक लाख आठ हजार डॉलर, तो हमको गेन हो गया dollar one two six two, one two sixty eight point. अब बस क्वेश्चन यही खत्म हो जाना चाहिए, पर आईसीएआई क्या करता है, ये गेन इन डॉलर है उसको रुपीस में भी कन्वर्ट कर देता है, कौन से रेट से, फॉरवर्ड रेट से। तो ठीक है, फॉरवर्ड रेट से रुपीस में कन्वर्ट कर दो, आपको क्या फर्क पड़। तो ये आ गया गेन इन रुपीस। ये स्टेप एक्स्ट्रा करता है, हालांकि यही बात खत्म हो चुकी है, पर ठीक है, गेन इन रुपीस।
Question number fifty, example fifty eight नहीं करवा रहा हूँ, फिफ्टी नाइन भी नहीं करवा रहा हूँ, अब तो समझ में आ गया। हाँ सर, उसकी अपेक्षा क्वेश्चन करवाओगे ज़्यादा काम आएगा। इस पे भी नहीं करवा रहा, इस पे एक्चुअली आप लोग परेशान थे कि कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए ना। फोर्टी टू, सर फोर्टी टू तो आपने होमवर्क दे रखा है, समझ तो लेते हैं, क्या दिक्कत है। आ, क्या हमारे आईसीएआई का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के ट्वेंटी। स्पॉट रेट है, फॉरवर्ड रेट है, तो सर ये तो भाई साहब डॉलर प्रीमियम पर दिख रहा है, तो चलो प्रीमियम निकाले कि एक बार। Forty eight point eight one zero eight point zero one three divided by point zero three rate आठ एक three point three premium in dollar, और इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस है बारह माइनस आठ, चार परसेंट। सर इंडिया में इन्वेस्ट करना, बात खत्म। अब इन्वेस्ट कितना करना चाहिए ये दिख गया, तो इतना डॉलर बोरो करेंगे, फिर वही सारा प्रोसेस जो अभी करवाया था कर लोगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में बार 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 आया है वह है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री अच्छा क्वेश्चन है, टी वाई के ट्वेंटी सेवन क्या हमारे मॉड्यूल में भी डला हुआ है? ठीक है जी। Given the following information, exchange rate दे रखा, प्लीज ध्यान से पढ़ना, यही गड़बड़ होता है। Canadian dollar point six six five पर डीएम, मतलब कैनेडियन डॉलर पर डीएम दिया हुआ स्पॉट, और फॉरवर्ड भी, फॉरवर्ड रेट भी कैनेडियन डॉलर पर डीएम point six seven zero. Sir ये डीएम का रेट है, यस। ये भी डीएम का रेट है, यस। तो सर डीएम तो महँगा हो रहा है, यस, डीएम प्रीमियम पर। ओके, इंटरेस्ट रेट डीएम का दिया सात परसेंट, और ये तो सर डीएम प्रीमियम पे, तो डीएम का प्रीमियम निकाले तो मैंने निकाला सर एफ माइनस एस, ये डीएम प्रीमियम पे है तो वैसे मैंने निकाला तो आंसर कितना आया three percent per annum. DM sir premium पर है थ्री परसेंट पर एनम। तो दिल क्या करता है, दिल ये कर रहा है कि सर डीएम में इन्वेस्ट करना चाहिए, but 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 Canada में तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा भाई, कितना डिफरेंस है दो परसेंट। ओहो, तो दो परसेंट से अच्छा तीन परसेंट से सर डीएम में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। हाँ डीएम का रेट है, डीएम में ही इन्वेस्ट करना। Since premium in DM is more than interest rate difference, hence invest in DM and borrow from Canadian dollar. अब वो बोल रहा है कि भाई प्रोसेस दिखाओ, कैसे दिखाए, कितना डॉलर बोरो करना, वो कुछ नहीं बताया। आईसीएआई ने इस क्वेश्चन में एज्यूम किया वन थाउजेंड डॉलर।
वन थाउजेंड। हम भी वैसे ही कर लेते हैं, ठीक है। तो बोरो करेंगे one thousand dollar nine percent के हिसाब से, कहाँ से? कनाडा से। कनाडा का रेट कितना है? तो नाइन परसेंट। कितने महीने के लिए? तीन महीने के लिए। जो कैनेडियन डॉलर आया वन थाउजेंड, उसको कन्वर्ट करेंगे, रेट है डीएम का तो डिवाइड होगा, तो सर इतना डीएम आ गया और उस डीएम को आज इन्वेस्ट किए सात परसेंट पर एनम के हिसाब से तीन महीने के लिए। अब तीन महीने बाद हमको मिलेगा इतना क्या डीएम, डीएम ना यार, हाँ। और उस डीएम को फॉरवर्ड रेट से मैंने क्या कर दिया, कन्वर्ट, डीएम दिया और डीएम का ही रेट दिया। इतना कैनेडियन डॉलर आया, इतना जाएगा विथ इंटरेस्ट, तो हमको इतने का फायदा है। और उसको डीएम में दिखाना है तो आप डीएम में दिखा सकते हो आपकी। क्वेश्चन अच्छा है, देख कर जाना। मैंने कहा था ना बार बार क्वेश्चन आया है। Question number forty five four, sir cut करो ना, कट, हाँ जी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव ये भी कट, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स ये भी कट, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखना है, इसलिए देख रहा हूँ इसमें कुछ प्रॉब्लम थी। सर ये हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है कि नहीं है जी? सर स्पॉट रेट दिया है रुपीस पर डॉलर forty eight point five zero, इसमें कोई दिक्कत है क्या? नहीं है। अब वो उसने आपको फॉरवर्ड रेट नहीं बताया, उसने कहा भाई ऐसा है कि डॉलर प्रीमियम पर है तीन परसेंट, मतलब ये निकल गया मेरा फॉरवर्ड रेट। मतलब फॉरवर्ड रेट डायरेक्ट भी बता सकता था, पर उन्होंने कहा यार एक्चुअल में डॉलर प्रीमियम पे भाई। और एक, एक मिनट को मुझे लगा कि थ्री परसेंट पर एनम होगा, पर बोले six month, six month forward is three percent, three percent. तो premium in dollar per annum बताओ सर, सिक्स परसेंट पर एनम, यहाँ तो कोई दिक्कत है कि नहीं? तो सर दिल क्या कर रहा है, डॉलर में इन्वेस्ट कीजिए, but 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 interest rate difference देखें सर, नौ परसेंट और चार परसेंट इंटरेस्ट रेट डिफरेंस है five percent, six percent, five percent. तो प्रीमियम डॉलर में ज्यादा है तो डॉलर में इन्वेस्ट करो और इंडिया से बोरो करो, यहाँ तक ठीक है। Is there any arbitrage possibility? If yes, हाँ yes. How a trader can take advantage of this situation if he is borrow dollar three million? अरे डॉलर तो बोरो ही नहीं करना भैया, बोरो तो हमको रुपया करना है, और आप बोल रहे हैं डॉलर। बेटे वो कहना चाहता है आप बोरो करोगे डॉलर थ्री मिलियन या उसके बराबर रुपए नहीं भी लिखा है तो आपको समझना पड़ेगा, उसके थ्री मिलियन के बराबर rupees sixty eight point five zero के हिसाब से कन्वर्ट करो।
मतलब 205 है, उसके बराबर जितना भी होगा। ओके, इक्विवेलेंट रुपीज आपको देखना पड़ेगा। यही एक बात थी इसको, सिर्फ यही एक बात थी कि उसने ये नहीं बताया कि कितना रुपया, तो बोले आप 3 मिलियन को इससे मल्टीप्लाई कर दो, उतना रुपया भी आप बोरो कर सकते। बाकी क्वेश्चन सिंपल था। इस क्वेश्चन में याद रखने वाली बात दो है, एक तो भाई साहब ये वाला पॉइंट और दूसरा ये इक्विवेलेंट रुपीज वाला याद रहेगा। 49 कट कर सकते हो, बाहर से उठाया था मैंने। मतलब बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे सर बिड आस्क रेट दिया है तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, वो खुद बताएगा क्या करना है, या ट्रायल एंड एरर खेलेंगे। क्वेश्चन नंबर 47 वैसे मुझे करवाना चाहिए पर मैंने आगे करवाया। 54 कट कर दीजिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कुछ था है ही नहीं समझाने के लिए। आपको पढ़ना पढ़ लेना, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, पर कुछ है ही नहीं, वो एग्जाम में भी सीधा आएगा ना तो बना लोगे। अच्छा, परचेसिंग पावर पैरिटी पे आ गया क्या? ऐसा, हाँ जी, परचेसिंग पावर पैरिटी देखिए क्या बोला था, फोकस किस पे करना, इन्फ्लेशन। सारी कहानी किस्सा सब कुछ लिखकर बताया है। काम की बात ये है कि फॉर्मूला, और फॉर्मूला क्या है, इन्फ्लेशन में ना हमको पक्का नहीं होता तो हम एस्टिमेटेड स्पॉट रेट लिखते, और हमने क्या लिखा था यहाँ याद है sir, spot rate into one plus I और वन प्लस I, R की जगह क्या लिख देना आई, और जो निकालने के लिए आता वो आता एस्टिमेटेड स्पॉट रेट। और याद रखना ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में भी काम आता है ये वाला, और आईआरपी दोनों। तो बस सर निकालना है तो सीधा निकालो, कैसे निकालना पड़ेगा सर, 80 रुपया है तो ऊपर रुपया का रेट वन पॉइंट टू और नीचे डॉलर का रेट, खत्म कहानी, 81.45, that's it. वो भी वही बोलता जहाँ का रेट ऑफ इन्फ्लेशन कम होगा, आपको ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना है। ये सब मैंने आपको डेरिवेशन समझाया, सारी कहानी समझाया, लॉजिक भी समझाया कि कैसे होता है, उस सब पे अब मत जाओ, अभी टाइम नहीं। हाँ, दिस इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। बस एफ की जगह मैंने एस्टिमेटेड स्पॉट रेट 60, सर ये तो आराम से हो जाएगा, ठीक है, ये एग्जाम्पल नहीं भी करेंगे तो चलेगा, हाँ जी नहीं करोगे तो भी चल जाएगा, पर शायद मैंने क्वेश्चन होमवर्क दे दिया होगा तो थोड़ा बहुत करवाया, थोड़ा बहुत करवाया। क्वेश्चन नंबर 50, और ये है आपकी बुक में टी वाई के 30, आपकी बुक में मतलब मॉड्यूल में। क्वेश्चन नंबर 30 है, टी वाई के 30। सर इन्फ्लेशन का रेट इंडिया में है 8%, ठीक है भैया, यूएस में 4%, रेट है 46, 46 रुपया है तो ऊपर रुपया आएगा 1.08 और नीचे आ जाएगा 1.24।
वन ईयर और फोर ईयर पूछ रहा है तो पावर फोर कर लेंगे। हाँ सर, पावर फोर पर आईसीएआई ने क्या किया, थोड़ा सा टाइम पास किया, फर्स्ट ईयर का निकाला, फिर सेकंड ईयर का, फिर थर्ड ईयर का, फोर्थ ईयर का, वो टाइम पास आप कर सकते हैं। तो आपने किया कि मैंने बिल्कुल नहीं। ऐसे ये वाला क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन काट दीजिए, एक ही जैसा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में बहुत टाइम से सोच रहा था कि करवाना है करके, अब आ गया सर ये AFM मॉड्यूल का, मॉड्यूल का तो नहीं है भैया, लेकिन हमारे इंस्टीट्यूट का है, आईसीएआई का एग्जाम में आया हुआ है, एग्जाम में आया हुआ है जनवरी दो हज़ार इक्कीस में देखना पड़ेगा, ठीक है। एक्चुअली ये टॉपिक यहाँ होना ही नहीं चाहिए था, ये एक्चुअली टॉपिक है करेंसी ऑफ बोरोइंग या currency of investment. Currency of borrowing का मतलब है कि हमें इंडिया से बोरो करे कि यूएस से बोरो करे, हम आर्बिट्रेज नहीं कर रहे हैं यहाँ, हम ये कर रहे हैं कि कहाँ से बोरो किया जाए, ये वाला क्वेश्चन है। तो इंटरेस्ट रेट यूएस का दे रखा और कनाडा का दे रखा, बोरोइंग रेट दे रखा और ये सब दे रखा है। Advise the currency in which borrowing and lending for three month needed to be done for the US company. US company मतलब भाई साहब आपको डॉलर चाहिए, यूएस की कंपनी है तो डॉलर चाहिए। अब डॉलर चाहिए तो डॉलर कहाँ से उधार लेंगे, यूएस से कि कनाडा से? अगर इन्वेस्ट करना तो कहाँ इन्वेस्ट करेंगे, यूएस की कनाडा? पहले उधार की बात करें सर, यूएस से उधार लो। अगर यूएस से उधार लेते तो चार परसेंट कितने महीने के लिए चाहिए, तीन महीने के लिए। तो उसके हिसाब से यार यूएस से उधार लेंगे तो तीन महीने बाद देना पड़ेगा dollar one zero one zero with interest, simple है। अब यार हमको कहाँ से चाहिए, कनाडा से। तो कनाडा से कितना कैनेडियन डॉलर उधार ले जो कि एक हजार डॉलर के बराबर बन जाए। हमें एक हजार डॉलर की जरूरत है, यूएस डॉलर। यहां से तो सीधा एक हजार यूएस डॉलर ले लिया, पर कनाडा से कितना लोगे सर? यूएस वन थाउजेंड एज्यूम किया वन थाउजेंड यूएस डॉलर, मान लो हमको वन थाउजेंड यूएस डॉलर की जरूरत है, वन थाउजेंड यूएस डॉलर की जरूरत है, तो या तो यूएस से उधार ले लो, टेंशन खत्म, या तो कनाडा से उधार लो। लेकिन कनाडा से हम वन थाउजेंड यूएस डॉलर उधार नहीं ले सकते, वहां से तो हमें कैनेडियन डॉलर उधार लेना पड़ेगा। हम कैनेडियन डॉलर उधार लेंगे, उसको बेचेंगे और बदले में हमें वन थाउजेंड डॉलर ले, अ, मिलना चाहिए। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये वन थाउजेंड, अ, डॉलर के लिए हमें वन थाउजेंड यूएस डॉलर के लिए कितने कैनेडियन डॉलर लगेंगे? सर बैंक डॉलर बेचेगा तो हमें वन थाउजेंड डॉलर का रेट दिया है, ओके, और यहाँ हमें व-, इससे मल्टी, तो सर हमें बारह सौ चालीस कैनेडियन डॉलर उधार लेना पड़ेगा। किस रेट से? फोर पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से।
और फिर जब वापस करना है तो कितना, 4.5% के हिसाब से सर हमें 1253.95 कैनेडियन डॉलर वापस करना पड़ेगा, उतने डॉलर खरीदना पड़ेगा और बैंक डॉलर बेचेगा। और रेट किसका दिया, डॉलर का। बैंक डॉलर कौन सा है, कैनेडियन डॉलर बेचेगा, मतलब यूएस डॉलर हमसे खरीदेगा। तो 1.255 से डिवाइड कर दोगे तो उस हिसाब से देखोगे तो हमारा आंसर आ रहा है, ये पैसा भी 3 महीने जब बाद जाएगा, ये भी तो सर कौन सा अच्छा है, बोरोइंग फ्रॉम कनाडा इस ऐसे ही किसका कर लोगे, ऐसे ही आप लैंडिंग वाला कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 24 क्या मॉड्यूल का क्वेश्चन है, यस क्या है, बाय के, देखिए देखना पड़ेगा, ये भी अच्छा टॉपिक है। ओके सर 43 मिनट तो इसी में लग गया, क्या करूं, लग जाने दो, आज तो मैं सोच के रखा हूँ, बहुत परेशान, मेरी कोशिश है कम से कम समय में ख़त्म करूँ, बहुत हो गया, जितने समय में जाता है चला जाए, मुझे दिक्कत, पर मैं पढ़ाते रहूँगा, मैं छोड़ूंगा नहीं। फॉरेक्स के एक एक चीज़ कवर, एक एक चीज़ कवर करूंगा, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए। आपको बुरा लगना है लगे, टाइम सर 4 घंटे लगा दिया, लग जाए 4 घंटे, कोई दिक्कत नहीं। लिखा ABC company 6 month loan, loan लेना है कितने का, डॉलर 2 मिलियन का, और इंटरेस्ट पेबल बोल रहा है लाइबोर प्लस 1% और लाइबोर है 2, मतलब 2 प्लस 1 हमको 3% पे उधार मिल गया है डॉलर 2 मिलियन। कितने पीरियड के लिए बोला है, पीरियड, पीरियड 6 मंथ के लिए, मंथ के लिए हमको इतना डॉलर वापस करना पड़ेगा और इतना डॉलर फॉरवर्ड रेट पे वापस करना पड़ेगा, तो इतना हमें कैश आउटफ्लो होने वाला है 6 महीने। कल क्वेश्चन था। ओके, और क्या बोला था, एडवाइस कीजिए कि क्या करना है, फॉरवर्ड कवर करना है कि नहीं करना, तो मैं कहूँगा फॉरवर्ड कवर करना है 100% यार, रिस्क कम हो जाता है। इंस्टीट्यूट ने और भी बताया, बोले स्पॉट रेट से कंपैरिजन करके बताया है, तो आप ऐसे भी कि यार forward rate expected spot rate से कंपेयर, नहीं उन्होंने क्या, सुनो दिक्कत यह है हमें फॉरवर्ड कवर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो भाई अगर हम इसका कंपैरिजन किससे करेंगे, एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट, इससे नहीं कर सकते। एक्सपेक्ट अगर हमें को ऐसा लग रहा कि एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट ज्यादा है फॉरवर्ड रेट से, तो फॉरवर्ड कवर करो, वही मैंने लिखवाया। हालांकि अगर आपको आइडिया नहीं है कि क्या होने वाला है तो भाई ये फायदा है कि हैज करो रिस्क, आपको फॉरवर्ड कवर करना चाहिए।
ट्वेंटी फाइव कट कर दीजिए, सेम क्वेश्चन है। इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट में बिल्कुल नहीं करवाऊंगा, हालांकि इस पे मैंने खूब करवा रखा, जिनको देखना वो क्लास देख सकता है, पर इससे कोई क्वेश्चन है नहीं है। आ गया तो, तो आपकी किस्मत। तो क्लास में तो करवाया हूँ यार, कितना रिवीजन करवाऊंगा। अब बात करते हैं करेंसी एक्सपोजर की। वाटर ब्रेक ले लूँ अपने लिए। चलो जी, अभी बात करते हैं फॉरेन करेंसी एक्सपोजर। इस टॉपिक में सर हम लोगों ने क्या-क्या सीखा, कुछ सिंपल सी बात है, अ, तीन कैटेगरी में बांटा है, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, ट्रांसलेशन एक्सपोजर और इकोनॉमिक एक्सपोजर। तो ट्रांजैक्शन एक्सपोजर क्या, और ये इंपॉर्टेंट है। ट्रांजैक्शन एक्सपोर्टर में, एक्सपोजर में क्या होता था यार, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं या, अ, फॉरेन से बोरो किया, फॉरेन को लोन दिया, तो यार फ्यूचर में फॉरेन करेंसी पेएबल है या रिसीवेबल है तो उसको हेज करना जरूरी है। पता नहीं कि फॉरेन करेंसी का रेट बढ़ जाए कि कम हो जाए, एक्चुअल में ट्रांजैक्शन हो रही है और फॉरेन करेंसी पेएबल और रिसीवेबल है, और उससे जो रिस्क है उसको बोलते हैं ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, जिसको डायरेक्ट एक्सपोजर। ठीक ऐसे ही ट्रांसलेशन एक्सपोजर, अकाउंटिंग एक्सपोजर मैं आपको समझा चुका हूं कि यार ऐसी फर्म जिसका फॉरेन में ब्रांच वगैरह है और जब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाते हैं तो हमको ट्रांसलेट करना पड़ता, उससे जो रिस्क है, और इकोनॉमिक एक्सपोजर के विषय में आगे डिस्कशन वैसे भी करना। तो सर किसको हेज किया जा सकता है, कौन सा हमारा टॉपिक है? हमारा टॉपिक है ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर को कैसे हेज किया जा सकता है, इसकी कुछ मेथड्स हैं, और मेथड्स में एक है इंटरनल हेजिंग और एक है एक्सटर्नल हेजिंग। सर ये आएगा कि नहीं आएगा? हमें कोई मतलब नहीं है कि क्या होता है इंटरनल हेजिंग, क्या होता है एक्सटर्नल हेजिंग, और इसके अंदर क्या-क्या नाम है, doesn't matter. Leading and laggings है, इनवॉइसिंग है, नेटिंग है, फॉरवर्ड कवर है, मनी मार्केट कवर है, फ्यूचर हेजिंग है और ऑप्शन हेजिंग। ये चार, ये इंपॉर्टेंट है। एक तो इस टॉपिक में टाइम लगता है हम लोगों को, और इसके बाद जो टाइम लगेगा वो लगेगा कैंसलेशन, बस खत्म। ओके, आगे बढ़ रहे हैं। लीडिंग एंड लैगिंग्स क्या है? लीडिंग एंड लैगिंग्स कुछ नहीं है भाई। अगर आपको लग रहा है आपको पेमेंट करना है मान लो, और पेमेंट करना है हमको तीन महीने बाद एक लाख डॉलर का, पर हमको ऐसा लग रहा है कि यार रेट बढ़ सकता है, फ्यूचर में रेट बढ़ सकता है। अगर आपको पता लग रहा है कि फ्यूचर में ऐसा अनुमान है कि फ्यूचर में डॉलर का रेट बढ़ सकता है, तो इंतजार क्यों कर रहे हैं, अभी पेमेंट करो, अभी डॉलर खरीदिए, अभी पेमेंट कीजिए। और फायदा ये होगा कि सामने वाला पर्सन हमको डिस्काउंट भी दे देगा, क्योंकि हम जल्दी पेमेंट कर रहे हैं तो डिस्काउंट भी मिल सकता है। इसको बोलते हैं लीड पेमेंट।
लैगिंग क्या होगा? जब हमको लग रहा है कि यार जो हमको पेबल है वो सस्ता होने वाला है, तो उससे सामने वाले को बोलिए कि प्लीज़ थोड़ा सा और टाइम दे दीजिए, हम आराम से पेमेंट करेंगे, तीन महीने बाद पेमेंट करेंगे, क्योंकि मालूम है जब तीन महीने बाद डॉलर खरीदेंगे तो सस्ता हो जाएगा। ये सब पढ़ना लीडिंग एंड लैगिंग्स में। थ्योरी लिखवाया था काम की चीज़। सर इसका एग्जाम्पल एग्जाम्पल से ना करे, सीधा क्वेश्चन कर ले तो चल जाएगा। एग्जाम्पल्स आप नहीं भी करोगे तो चलेगा, क्योंकि टॉपिक जो है ना वो बिल्कुल सिंपल है। सर एग्जाम्पल नंबर एग्जाम्पल नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि सिंपल टॉपिक है, एग्जाम्पल की जरूरत नहीं है। मैंने क्यों करवाया था, आप उस समय बेस बन रहा था, आप इतने एक्सपर्ट हो चुके हैं कि आपको एग्जाम्पल की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। करे जी। तो पहला क्वेश्चन करने जा रहा है हमारा फॉरेन करेंसी एक्सपोजर का क्वेश्चन नंबर 55, और ये क्या AFM मॉड्यूल का है? यस, टी वाई के टू पढ़े। इंडियन इंपोर्टर, इंडियन इंपोर्टर हमको पेमेंट करना है डॉलर एक लाख तीस हजार, वन लाख थर्टी थाउजेंड। और पेमेंट कब करना है सर? बोले दो ऑप्शन दिया है सामने वाले पर्सन ने, अभी पेमेंट कर दीजिए हम आपसे इंटरेस्ट चार्ज नहीं कर, सामने वाला बोल रहा है अभी पेमेंट कीजिए हम आपसे इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे, हमने कहा ठीक है। दूसरा ऑप्शन है आप तीन महीने बाद पेमेंट कीजिए, लेकिन वो जो है ना, क्या नाम है उसका, एक्सपोर्टर, वो कह रहा है कि फिर हम आपसे इंटरेस्ट चार्ज करेंगे, और इंटरेस्ट चार्ज करेंगे कितना, five percent per annum. Okay, interest देना अच्छा है कि नहीं सामने वाले को? देखा देखते हैं, मान लो हम अभी पेमेंट करेंगे, अभी पेमेंट करेंगे तो एक लाख तीस हजार डॉलर ही देना पड़ेगा, पक्का वो तो देना पड़ता, और उसको हमको बैंक डॉलर बेचेगा 48.36 के हिसाब से खरीदना पड़ेगा। तो अभी पेमेंट करोगे तो अभी इतना जाएगा, या तो तीन महीने बाद पेमेंट करो। लेकिन समस्या क्या है, तीन महीने बाद का कैश फ्लो का कंपैरिजन आज के कैश आउटफ्लो से कर नहीं सकते। ये कैश आउटफ्लो कब का, तीन महीने बाद का, ये कब का, आज का, तो कैसे कंपैरिजन हो सकता है? तो फिर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कहते हैं कि यार चलो ना यार पैसा उधार लेते हैं, हम पैसा उधार लेंगे इंडिया से कितने परसेंट के हिसाब से, fifteen percent per annum, overdraft facility दे रखा है। उस हिसाब से तीन महीने बाद विथ इंटरेस्ट हमारा जा रहा है इतना। अगर हम सामने वाले को अभी पेमेंट करते हैं उधार लेके, तो जो उधारी चुकाओगे विथ इंटरेस्ट वो जा रहा है sixty five lakh twenty two five five. Sir अगर तीन महीने बाद पेमेंट करेंगे तो मुझे इंटरेस्ट इंडियन बैंक को नहीं देना, मुझे इंटरेस्ट सीधा सामने वाली पार्टी को देना है, तो इतना डॉलर जाएगा और इतना डॉलर हमको खरीदना पड़ेगा 48.83 के हिसाब से, तो टोटल इतना रुपए जाएगा। सर इसमें कैसा आउटफ्लो ज़्यादा, तो सर पेमेंट ऑप्शन नहीं, इसमें सिक्स फोर है, इसमें सिक्स फाइव है, तो sir option two is better.
सर क्वेश्चन नंबर 56 ये भी कर लेते हैं, क्यों? क्योंकि AFM मॉड्यूल में है। कौन सा क्वेश्चन है? टी वाई के ठीक है, बोले जेड लिमिटेड इंपोर्ट किया है गुड्स, कितना? डॉलर टू मिलियन, और कितने दिनों में पेमेंट करना है? सर पेमेंट करना है हमें 90 डेज में। To make the payment. Overseas supplier offered a 60 days interest free credit. ये जो सामने वाला सप्लायर है उसका ये कहना है भाई आपका जो 60 दिन तक हम आपसे इंटरेस्ट पेमेंट इंटरेस्ट नहीं मांगेंगे, आप सीधा 2 मिलियन डॉलर का पेमेंट कर देना, इंटरेस्ट नहीं लगेगा, इट मीन्स आपको 60 दिन में पेमेंट करना है। ठीक है, मतलब आज देने की तो बात ही नहीं है, आप 60 दिन बाद पेमेंट कीजिए, कोई दिक्कत की बात। पर मैं कह रहा हूं कि मुझे 30 दिन के लिए और क्रेडिट चाहिए। बोले अगर आपको 60 दिन के ऊपर क्रेडिट चाहिए तो बोले इंटरेस्ट लगेगा 8% पर एनम। तो एक ऑप्शन है, अब ऑप्शन समझ रहा हूं मेरे हिसाब से, तो अभी का अभी पेमेंट करो, कितने परसेंट के हिसाब से, अ, हम इंटरेस्ट नहीं देंगे, इसको 2 महीने में 60 दिन में ही पेमेंट कर देंगे, और 30 दिन के लिए हम यहाँ वाली बैंक से उधार ले लेंगे, कितने परसेंट के हिसाब से? 10%। दूसरा ऑप्शन, इस भाई साहब को 8% इंटरेस्ट सहित यहाँ पेमेंट कीजिए। अगर यहाँ पेमेंट करते तो यहाँ डॉलर खरीदना पड़ेगा, अगर यहाँ पेमेंट करते तो यहाँ डॉलर खरीदना पड़ेगा। बड़ी सिंपल सी बात है। तो पूछ क्या रहा है? पूछ रहा है कि हमें 60 दिन में पेमेंट करना चाहिए या तो 90 डेज में पेमेंट करना। चलो 60 दिन में पेमेंट करेंगे तो दो लाख टू मिलियन डॉलर खरीदना पड़ेगा 57.10 के हिसाब से। आ गया। और इतना रुपया 10% के हिसाब से 30 दिनों के लिए उधार लेना पड़ेगा, तो टोटल कैश आउटफ्लो इतना है। ठीक है, अगर 90 दिन में पेमेंट करना है तो फिर मुझे सामने वाले पर्सन को 2 मिलियन और उस पर इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। मतलब मुझे ठीक 90 डेज बाद इतना डॉलर का पेमेंट करना पड़ेगा, और ये जो डॉलर है खरीदेंगे 57.50 के हिसाब से, तो ये पेमेंट आएगा। कौन सा अच्छा है सर? ये वाला बुरा है। Option 1 is better due to lower cash outflow. ठीक है, ओके, अच्छा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 57 सेम ही क्वेश्चन है यार, पता नहीं इंस्टीट्यूट ने क्यों डाल के रखा है टी वाई के 22। मैंने तो होमवर्क दे दिया था बच्चों को और बुरा लग रहा है, पर इसको करने का सेंस नहीं है। सेम क्वेश्चन क्यों दिया है इंस्टीट्यूट, आप चाहो तो देख लेना। ठीक है सर, क्वेश्चन नंबर 58 कर लेते हैं। और सर ये आई सी ए आई का क्वेश्चन है कि यस, टी वाई के 35। देखिए सर इंपोर्ट हो रहा है कितना, पाँच हजार बॉटल्स, कितने के हिसाब से, ट्वेंटी, तो पाँच हजार इंटू ट्वेंटी तो एक लाख डॉलर का पेमेंट करना है। दो चॉइस है, अभी पेमेंट करो या तो तीन महीने बाद, और अगर आपको अभी पेमेंट करना तो आपको फोर्टीन परसेंट के हिसाब से लोन मिल जाए। क्वेश्चन तो सेम, अच्छा ये दिया है थर्टी फाइव ट्वेंटी फाइव, तो स्वैप है, माइनस हो जाएगा। मेरे ख्याल से इसमें कुछ बात ही नहीं था, होमवर्क था ये शायद। हाँ इसको भी मैंने कट कर, अभी वाला क्वेश्चन ही है यार, क्यों मतलब यार इस पे आईसीएआई ने बड़े सारे क्वेश्चन मॉड्यूल में डाल दिए, मुझे सेंस नजर नहीं आता। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन तो करना ही मत, क्यों? क्योंकि बुक, अ, आईसीएआई का नहीं है। Question number sixty eight actually ये इनवॉइसिंग पर है, क्वेश्चन नहीं है, एग्जाम्पल नंबर सिक्सटी एट, तो एक बार समझ लेते हैं। देखो ऐसा है, यूएस में डॉलर पेबल भी है, डॉलर रिसीवेबल भी है। पेबल भी है किसी पार्टी को, यूएस की किसी पार्टी को, मुझे, मैं हूँ राम, मुझे किसी पार्टी को पे करना है डॉलर तीन लाख और किसी दूसरी पार्टी से मिलने वाला डॉलर, डॉलर टू लाख, और दोनों की दोनों पीरियड कब का है, तीन महीने का। या तो इन दोनों से अलग-अलग ट्रांजेक्शन कीजिए, इसको इससे लीजिए डॉलर दो लाख और कितने के हिसाब से कन्वर्ट कीजिए forty seven point five zero, और जब डॉलर तीन लाख वापस खरीदिए और कितने के हिसाब से, ये तो बेवकूफ़ी है। नेटिंग में क्या कर सकते हैं, इन दोनों को नेट कर लीजिए और बचा हुआ पेमेंट कर दीजिए, this is netting. तो उस कंडीशन में हमको एक लाख डॉलर ही खरीदना पड़ता, कितने के, seventy one point seven five के। तो मेरे ख्याल से समझ गए हो। ओके, तो नेट कैश आउटफ्लो दिख रहा है, ये अलग-अलग किया विदाउट नेटिंग, तो मेरा नेट कैश फ्लो आ गया seven forty two five thousand, ठीक है, और विथ नेटिंग आया seven one seven five thousand. Sir ज़्यादा अच्छा क्या, इकहत्तर लाख पचहत्तर हज़ार विथ नेटिंग is better. ऐसा क्वेश्चन आएगा, एक टॉपिक करेंगे हम करेंसी फ्यूचर, इसमें नेटिंग वाला टॉपिक आएगा। अब लीडिंग एंड लैगिंग हो गया, यस। अब बात है मनी मार्केट कवर, अच्छा टॉपिक है समझने वाला, मनी मार्केट कवर, उसके बाद करेंसी फ्यूचर, करेंसी ऑप्शन, बस फॉरेन करेंसी एक्सपोजर खत्म हो जाएगा, तो उसके बाद कैंसिलेशन ही बचता है। Sir money market has for importer, money market has for exporter. एक बार थोड़ा सा एग्जांपल के साथ डिस्कस करूं, इतना लिखा है तो ये तो समझ में आएगा नहीं, पर फिर भी पर्सन है जिसका नाम है राम, और राम को पेमेंट करना है तीन महीने बाद डॉलर एक लाख तीन हजार। अभी रेट क्या चल रहा है? सेवेंटी वन, सेवेंटी वन के हिसाब से डॉलर, डॉलर खरीदेंगे। अभी रेट चल रहा है सेवेंटी वन और तीन महीने बाद हो सकता है सेवेंटी थ्री। तो राम क्या चाहेगा सर? ये राम ये चाहेगा कि अभी की अभी पेमेंट करे। यस, ये जो पर्सन है मिस्टर ए, इससे बोल रहा है कि यार अभी हम पेमेंट करेंगे तो कुछ डिस्काउंट मिलेगा क्या? उनका कहना है नो डिस्काउंट, नो डिस्काउंट। हमने कहा ठीक है, हम आपसे बात नहीं करते। हमने इस बैंक में क्या मेरा, मैंने क्या कैसे याद करवाया था, क्या मेरा पेबल है? हाँ। क्या मेरा लाइबिलिटी है? यस। तो मैंने कहा मुझे बैंक में एसेट क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब मुझे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। याद करो, याद करो। और मैंने आपसे बताया था कि एक लाख तीन हजार पता करो कि यूएस की बैंक में क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है पैसा जमा करने पे, और पैसा जमा करने पे यूएस में चल रहा है बारह परसेंट। मैंने कहा मुझे सिर्फ तीन महीने के लिए जमा करना है, तो एक लाख तीन हजार का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया मैंने, तो टोटल मुझे जमा कितना करना है? एक लाख डॉलर्स। कब जमा करना है? आज, ताकि तीन महीने बाद विथ इंटरेस्ट वो हो जाए एक लाख तीन हजार डॉलर। और ये भाई साहब को हम तीन महीने बाद इस बैंक को फोन कर देंगे, ये इसको पेमेंट कर देगा एक लाख तीन हजार डॉलर, बात खत्म, टेंशन खत्म, हमें ऑटोमेटिक डिस्काउंट मिल गया। ओके सर, अब क्या है, अब एक लाख डॉलर खरीदना है, किस रेट पे खरीदोगे? सर सेवेंटी वन के हिसाब से खरीदेंगे, ठीक है। और सेवेंटी वन के हिसाब से मतलब सेवेंटी वन लाख लगेगा, तो सेवेंटी वन लाख आज कहाँ से उधार लोगे? इंडिया से कितने परसेंट के हिसाब से? सोलह परसेंट के हिसाब से उधार ले लेंगे। वो इंडिया से सोलह परसेंट के हिसाब से उधार लेंगे तीन महीने के लिए, मतलब चार परसेंट या तीन महीने का। तो कितना लगेगा? Seventy one lakh into one point zero four, तो टोटल मिलाकर मेरा जा रहा seventy three lakh eighty four. इसको बोलते हैं मनी मार्केट कवर। उसकी अपेक्षा फॉरवर्ड कवर कर लो, फॉरवर्ड कवर में एक लाख तीन हजार डॉलर सेवेंटी थ्री के हिसाब से खरीद लीजिए और उसमें जाएगा seventy five lakh nineteen thousand. बोलो क्या अच्छा sir, money market cover is better. सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट बात मुश्किल ये हो जाती है कि यहाँ हमें इन्वेस्टमेंट करना कि यहाँ से बोरो करना डिपेंड करता है। देखो पेबल है कि रिसीवेबल। पेबल है मतलब लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी है मतलब एसेट क्रिएट करना पड़ेगा, अपोजिट मतलब इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। ये मैंने आपको सिखाया है।
वही चीज मैंने यहाँ करके दिखाया है, मेरे ख्याल से प्रेजेंटेशन आपको दिख रहा होगा। फॉरवर्ड कवर आपको समझ में आ गया। दूसरा एग्जाम्पल नंबर सेवेंटी भी करना जरूरी है, क्योंकि इसी से पता लगेगा कि यार हमें करना क्या है, मतलब मनी मार्केट कवर में करना क्या है। ठीक है सर, एक्सपोर्ट किया है यूएस, मतलब सर आने वाला है, यस आने वाला एक लाख छह हजार डॉलर। कब आने वाला? छह महीने बाद आने वाला, मतलब एसेट है सर। और अभी रेट क्या चल रहा है, आएगा तो हम सत्तर के हिसाब से बेचेंगे, पर भाई साहब वो तो छह महीने बाद देने वाला, वो तो सिक्सटी एट के हिसाब से कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हम सामने वाले से क्या कहेंगे, प्लीज अभी दे दो। बोलता अभी कहाँ से दूं, नहीं है मेरे पास, छह महीने बाद का आप सबको क्रेडिट देते हो, मुझे भी चाहिए। मैंने कहा ठीक, आप दोगे ना छह महीने बाद तो दोगे ना? बोले हाँ छह महीने बाद दूंगा एक लाख छह हजार डॉलर। मैं इस बैंक से बोरो कर लिया। सर ये आपको उधार क्यों देगा? मिस्टर ए मैं बोलूंगा ना भैया आप ही के यहाँ का मिस्टर ए, जो छह महीने बाद मुझको एक लाख छह हजार डॉलर देने वाला है, तो वो मुझे ना देके आपको दे देगा। आपको तो पैसे देने से मतलब नहीं यार, आपको उधारी का पैसा वापस मिल जाएगा, मिस्टर ए दे देगा। तो एक लाख छह हजार वहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है उधार लेने का, ट्वेल्व परसेंट, तो छह महीने का छह परसेंट, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला, तो हमने एक लाख डॉलर यहां से उधार ले लिया। कहां से? इससे नहीं, बैंक से। और एक लाख डॉलर को आज कन्वर्ट कर लिया सत्तर के हिसाब से, तो बोलो कितना आ गया सर? सत्तर लाख रुपए आ चुका। कब आया? आज। और आज रखोगे क्या? तो हमने उसको आठ परसेंट के हिसाब से इन्वेस्ट कर दिया, तो कितना आया था यार? एक लाख सत्तर into one point zero four, तो sir seventy two lakh eighty thousand money market cover से मेरा पैसा आएगा। और अगर हम मनी मार्केट कवर ना जाए तो जो एक लाख छः हज़ार डॉलर है उसको हम सिक्सटी एट के हिसाब से कवर कर सकते हैं फॉरवर्ड कवर। ठीक है, seven two zero eight triple zero. Sir money market cover is better. इसमें दिक्कत क्या जाती है? इसमें सिर्फ एक ही प्रॉब्लम जाती है, इस बैंक में हमें बोरो करना है इन्वेस्टमेंट, उसके लिए एक ही ब्रह्मास्त्र है, क्या पेएबल है मतलब लायबिलिटी है, तो एसेट क्रिएट करना पड़ेगा मतलब इन्वेस्टमेंट। क्या रिसीवेबल है मतलब एसेट है, आने वाला है, तो यहाँ एसेट है तो लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा मतलब बोरोइंग्स, को बोलते हैं मनी मार्केट।
वही मैंने यहाँ लिखवाया हूँ, तो प्लीज़ देख लेना। क्वेश्चन नंबर 63 करेंगे और सर क्वेश्चन नंबर 63 टी वाई के 20 बनता है करने का एक बार। An exporter is UK based company, के बेस्ड यूके की कंपनी है, यूके में क्या चलता है? Pound. Invoice amount is dollar three lakh fifty thousand. तो सही सिंपल सी बात है, ये कंपनी है यूके की और आने वाला है डॉलर तीन लाख पचास। क्रेडिट पीरियड है थ्री मंथ, रेट दिया है पाउंड का। तो सर जो डॉलर आएगा हम बैंक को डॉलर देंगे और बैंक पाउंड बेचेगा, मतलब ये वाले रेट से कन्वर्ट कर लेंगे। स्पॉट हो गया, ये फॉरवर्ड हो गया, हमारे लिए फॉरवर्ड काम का है। अगर हम मनी मार्केट कवर में ना जाए तो तीन लाख पचास हज़ार dollar one point six one four zero के हिसाब से इतना पाउंड हमको मिलेगा। अब मनी मार्केट कवर में इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है सर यूएस की बैंक में इन्वेस्ट करना है कि बोरो करना। डॉलर आने वाला है मतलब एसेट है, मतलब लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब यूएस के बैंक से बोरो करना पड़ेगा। और यूएस की बैंक पे बोरोइंग का रेट कितना है? नाइन परसेंट। वही मैंने नाइन परसेंट के हिसाब से बोरो करेंगे तो ये आ गया, और जो डॉलर आया उसको आज ही कन्वर्ट कर लेंगे तो पाउंड आ जाएगा और पाउंड को इन्वेस्ट कर देंगे। पाउंड को हम सीधा क्या करेंगे, इन्वेस्ट कहाँ, यूएस में। और यहाँ का इन्वेस्टमेंट का रेट कितना है, पाँच परसेंट। तो फाइनली ये कौन सा अच्छा हुआ आप देख लेना। अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज प्रैक्टिस करना भाई क्वेश्चंस की। पिछला मैंने डाला वीडियो रिवीजन का, तो रिवीजन ऐसा नहीं है कि दो घंटे में खत्म, फॉरेक्स नहीं होता यार। बनाओगे नहीं तो दिक्कत में पड़ोगे, मैं जिम्मेदार नहीं हूँ उसका। Sir question number sixty four cut कर दीजिए, आईसीएआई का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट कर सकते, कट कर सकते। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू करने का बनता है, इसमें तो नेटिंग है, ये क्वेश्चन है जिसमें नेटिंग भी है, इसमें मनी मार्केट कवर भी है, इसमें फॉरवर्ड कवर भी। मैं नेटिंग थोड़ा सा डिस्कस कर लेता हूँ, बात समझ में आ जाए। बोले कोलंबस सर्जिकल्स, और सर ये हमारे टी वाई के थर्टी एट है, ये वाला क्वेश्चन कर लो, ये वाला अच्छा है, ये कर लिया ना तो इसमें सब आ गया, पिछले क्वेश्चन छोड़ भी सकते हो, ये वाला कर लो। बोले Columbus surgical is US based company, बोले यूएस की कंपनी है सर, कोई यूएस की कंपनी। रिसेंटली इंपोर्ट किया, इंपोर्ट करना है तो इंपोर्ट किया तो सर पेबल है, देना है चार लाख अस्सी हजार पाउंड्स। अच्छा सर यूके वाले को दे।
और कब देना है? तीन महीने। और साथ में इन्होंने एक्सपोर्ट भी करता है, एक्सपोर्ट करता है, आने वाला भी होगा पक्का। Indian customer has been invoiced for pound, कोई इंडियन कस्टमर होगा, बोल रहा एक lakh one lakh thirty eight thousand payable in three month, तो one lakh thirty eight thousand आने वाला है थ्री मंथ में, और यूरो आने वाला पांच लाख नब्बे हजार कब? फोर मंथ में। अब सुना ध्यान से, क्या पाउंड पाउंड है? यस। क्या थ्री मंथ थ्री मंथ है? यस। तो नेटिंग कर लो ना, इस भाई साहब से बोलो इंडियन वाले से कि भाई आप उसको दे देना, मुझे सामने वाले को देना पड़ेगा। चार अस्सी में से वन थर्टी एट माइनस कर दो तो बचा हुआ पाउंड थ्री फोर्टी टू, तो मैं पाउंड थ्री फोर्टी टू ही दूंगा सामने वाले को, that's it, बस बात खत्म। इसको बोलते हैं नेटिंग। सर यूरो का, यूरो का नेटिंग हो नहीं सकता, और दूसरा टाइमिंग अलग है, इसका थ्री मंथ है, वैसे भी करेंसी अलग है, तो नेटिंग का बात ही, और टाइमिंग भी अलग है। तो सर ये जो आने वाला है इसके लिए तो अलग से काम होगा, इसके लिए अलग से काम होगा, और थ्री फोर्टी टू के लिए अलग से काम, that's it. Okay, तो सर थ्री फोर्टी टू का सोचे कि एक बार सोच लेते हैं। सर देना है मतलब लाइबिलिटी, मतलब एसेट क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब सर यूके में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, और यूके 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 का rate of interest, rate of interest UK में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, मतलब दस परसेंट। बाकी फिर बना लोगे कुछ, बाकी रेट वेट डिसाइड कर लोगे, बना लोगे कुछ। अच्छा क्वेश्चन है, question number sixty five, T Y K twenty eight, T Y K twenty eight. Sir इसमें क्या स्पेशल है? कुछ स्पेशल नहीं है भाई, वो बोल रहा है एक्सपोर्ट किया है तो आने वाला है पाउंड, अभी रेट चल रहा है फिफ्टी सिक्स, और पेमेंट देना थ्री मंथ और ट्वेल्व परसेंट और पाँच परसेंट। तो सर क्या है, आने वाला है मतलब एसेट है तो लाइबिलिटी, मतलब सर वहाँ एसेट से तो लाइबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब बोरो करना पड़ेगा कितने के हिसाब से, पाँच परसेंट। मनी मार्केट कवर कर लेंगे इसे, और मनी मार्केट कवर से बता देंगे कि इतना हमारा कैसा होगा। कुछ बच्चों का ये कहना था कि सर इस क्वेश्चन को तो हम फॉरवर्ड कवर से भी तो कर सकते हैं, तो बेवकूफ़ी वाली बात है। मैंने कहा फॉरवर्ड कवर है ही नहीं है कुछ, फॉरवर्ड रेट कहाँ से लाओगे? तो कुछ बच्चों का ये भी कहना था सर फॉरवर्ड रेट हम इसको देख के कर लेंगे, बट इसको देखकर रेट ऑफ इंटरेस्ट की मदद से जो फॉरवर्ड रेट निकलता है वो एक्चुअल फॉरवर्ड रेट नहीं होता है, वो होता है थियोरेटिकल फॉरवर्ड रेट। सर उसी को हम एक्चुअल भी मान सकते हैं, वो मानोगे तो वो मनी मार्केट कवर के बराबर ही तो हो जाएगा अल्टीमेटली। ये मैंने आपको समझाया हूँ, ज़्यादा दिमाग मत चलाओ अभी, यही मैं समझाने की कोशिश।
क्वेश्चन नंबर 83 एक ऐसा क्वेश्चन है जो AFM मॉड्यूल में नहीं है, बट अच्छा क्वेश्चन है, मतलब यार ब-, करने का बनता है बिल्कुल। पढ़े, हाँ टाइम हुआ एक ही घंटा। लिखा है X Y Z has imported goods to X of dollar eight million. Sir import किया है, इंपोर्ट किया, ये आपका मनी मार्केट का क्वेश्चन नहीं है, मनी मार्केट खत्म हो गए। तो सर डॉलर एट मिलियन का इंपोर्ट किया है, ठीक है, मतलब पेमेंट करना है ना यार, हाँ पेमेंट करना। अगर अभी की अभी पेमेंट करते हैं तो वन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, मतलब हमको seven point nine two million ही देना पड़ेगा। दूसरा, साठ दिन तक हमें डिस्काउंट तो नहीं मिलेगा, अगर आप अभी पेमेंट करते हैं डिस्काउंट तो नहीं मिलेगा, और सामने वाला बंदा साठ दिन के लिए सिक्सटी डेज के लिए इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट दे रहा है, लेकिन इसके ऊपर जाओगे, इसके ऊपर जाओगे तो आपको आठ परसेंट इंटरेस्ट सामने वाला चार्ज करेगा। कितने दिन का चार्ज करेगा? तीस दिन का, मतलब आठ मिलियन विथ इंटरेस्ट आ रहा eight point zero five three million. आगे, और अभी एक्स वाई जेड के पास भैया उधार लेने की जरूरत नहीं, पच्चीस लाख रुपए अभी लखा, रखा हुआ है, बोले पच्चीस ट्वेंटी फाइव लाख अभी रखा हुआ। दूसरा, अगर हम इस पर्सन को साठ दिन में ही पेमेंट करें तो बोले हमको फिर बैंक से उधार लेना पड़ेगा, बोले बैंक से भी उधार मिल सकता है, कितने परसेंट के हिसाब से? नाइन परसेंट पर एनम के हिसाब से। रिमेनिंग it has offer, नहीं नहीं ये इसकी बात कर रहा है, अगर अभी पेमेंट करोगे तो आपको नाइन्टी डेज के लिए, अ, लोन मिल जाएगा, वो मिलेगा नाइन परसेंट पर एनम के हिसाब से। देख लेते हैं, भाई तीन ऑप्शन है, अभी पेमेंट करें या साठ दिन बाद पेमेंट करें कि नब्बे दिन बाद पेमेंट करें, बस इतना ही क्वेश्चन। स्पॉट रेट दिया, सिक्सटी डेज दे रखा, नाइन्टी डेज। पहला, अगर हम अभी पेमेंट करते हैं तो जो कैश है उसका क्या बोले, उसको यूज कर लीजिए, बचा हुआ आप बोरो कर लेना। मतलब आप तीनों ऑप्शन में कैश यूज कर सकते हो, तीनों ऑप्शन में कैश यूज कर सकते हो तो ठीक है। लेकिन एक बात बताऊं, अभी कैश यूज करूंगा उसकी अपेक्षा मैं, अ, साठ दिन बाद कैश यूज करूंगा तो उस कैश से मैं कुछ कमा भी सकता हूं ना। बोले हाँ रुक जाओ रुक जाओ, पहला अभी पेमेंट कीजिए, दूसरा सिक्सटी डेज में पेमेंट कीजिए, तीसरा नाइन्टी डेज में पेमेंट कीजिए। और अगर आप कैश अभी यूज नहीं कर सकते तो उस पर आप चार परसेंट पर एनम कमा भी सकते।
एक साल में 360 दिन। और जो करना है क्वेश्चन वो रुपीज इन करोड़ में करना है और फोर डेसिमल प्लेसेस करें क्या? अगर हम अभी पेमेंट करते हैं तो कितना payment? Seven point nine two millions count काट के उतना उधार लेना नहीं, उतना उधार नहीं है, उतना डॉलर खरीदने के लिए कितना रुपया लगेगा स्पॉट रेट से? सर इतना लगेगा fifty three point zero four eight two crore, crore में करना। सवाल ये है कि इतना उधार लेना पड़ेगा? नहीं सर, हमारे पास तो पच्चीस लाख पहले से है, तो उसको मैंने हटा दिया। सर ये पैसा तो उधार लेना पड़ेगा, यस, और ये पैसा हम इंडिया से उधार लेंगे नाइन परसेंट नाइन्टी डेज के लिए, तो नाइन्टी डेज बाद हमारा टोटल पैसा जा रहा है fifty three point nine eight six two crore. दूसरा ऑप्शन है साठ दिन में अगर पेमेंट करे तो, तो इतना पेमेंट करना पड़ेगा पॉइंट एट करोड़ डॉलर्स, उसको मल्टीप्लाई कर दिया मैंने सिक्सटी डेज, सर इतना जाएगा हमारे पास रुपये। कब? साठ दिन बाद। क्या कैश है आपके पास? यस। और कैश जो है, कैश सुनो ना यार, कैश को यार दो महीने लगाया भी तो है, दो महीने मतलब साठ दिन, इंटरेस्ट भी तो कमाया है, यस, तो इंटरेस्ट सहित ये पैसा आ जाएगा हमारे पास point two five one seven. तो sir fifty three point seven two eight zero में से कैश को यूज कर लिया विथ इंटरेस्ट, तो सर ये आ गया। और इसको हम इन्वेस्ट कर देंगे कितना, इस इतना रुपया हमको उधार लेना पड़ेगा कितने दिनों के लिए? थर्टी डेज। तो विथ इंटरेस्ट हमको इतना पेमेंट। और नाइन्टी डेज वाला तो आसान है, नाइन्टी डेज में हमको सामने वाली पार्टी को इंटरेस्ट देना है, उसको हम नाइन्टी डेज फॉरवर्ड रेट पे खरीदेंगे, कैश का यूज करेंगे, तो कितने महीने के लिए इन्वेस्ट हो रहा है? नाइन्टी डेज के लिए। तो फाइनली इतना आ गया। कुछ बच्चों का इसमें डाउट क्या आया था मालूम है? सर कैश भी तो जा रहा है भैया, कैश भी जा रहा है, इंपॉर्टेंट कैश जा रहा है कि नहीं जा रहा ये नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि किसमें हमारा तीन महीने बाद जा रहा है। तो कैश भी तो जा रहा है, तो आप उसको आउटफ्लो में नहीं दिखा रहे हो क्या? ऐसी बात दिखा दो, दिखा भी दोगे तो क्या हो जाएगा? तीनों में अल्टरनेटिव में कभी इरेलीवेंट कॉस्ट सुना है कि नहीं? जो तीनों में आ रहा वो कहीं नहीं आएगा, पता नहीं। बाकी आप अब ये कॉन्सेप्ट समझाने का टाइम नहीं। चलिए जी आगे हो गया। अब करेंगे फ्यूचर, करेंसी फ्यूचर या फ्यूचर हेजिंग, और फिर करेंसी ऑप्शन या ऑप्शन हेजिंग। थोड़ा सा अच्छा टॉपिक है। तो बात करें करेंसी फ्यूचर की, डेरिवेटिव किए बिना ये समझ में नहीं आए। तो अगर जिन्होंने डेरिवेटिव नहीं किया होगा, हालाँकि रिवीजन चल रहा है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि डेरिवेटिव ना किया हो, तो करें आगे। अच्छा आ, सर फ्यूचर क्या होता? फ्यूचर सर फ्यूचर का मतलब होता है शर्त लगाना।
शर्त इस बात का लगाना सर यहाँ फ्यूचर किसमें लगाना है? यहाँ फ्यूचर मतलब बैटिंग करना है, मतलब मतलब सर या तो हमको लॉन्ग पोजीशन लेना है या तो हमको शॉर्ट पोजीशन लेना है। किसमें? करेंसी में। ओके ओके, अपसाइड बैटिंग या डाउन साइड बैटिंग? ओके, या तो लॉन्ग पोजीशन, वैसे लॉन्ग पोजीशन को बाय बोलते हैं और शॉर्ट पोजीशन को सेल बोलते हैं, contract to sell, contract to buy. तो सर यार हम इसमें कैसे फ्यूचर में हेजिंग करेंगे? एक बात सिंपल सी बात है, एग्जांपल के साथ समझा दो तो बात समझ में आए। एग्जाम्पल के साथ, यह राम, ठीक है सर राम, और यह है मिस्टर ए जो कि यूएस का रहने वाला है। यस, पेमेंट करना है राम को एक लाख डॉलर, कब करना है? तीन महीने, कोई दिक्कत नहीं। अभी का रेट क्या चल रहा है सर? अभी का रेट चल रहा है साठ रुपये, इसको बोल रहा हूं मैं स्पॉट। पर अभी पेमेंट थोड़ी ना करना है हमें, पेमेंट कब करना है? तीन महीने बाद। या तो हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक करें, बैंक के पास गए और बैंक से बोले कि यार क्या चल रहा है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, तो उन्होंने बताया sixty one point five zero. तो बिल्कुल तामझाम ना करे और sixty one point five zero के हिसाब से पेमेंट कर दे, तो हमारा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट एंटर करते तो sixty one lakh fifty thousand जाएगा। ये तो ठीक है। इसके अलावा और कोई दूसरा तरीका है? इसके अलावा और एक तरीका है, क्यों ना आप स्टॉक एक्सचेंज से बात करें और स्टॉक एक्सचेंज से बोले कि सुनो ना स्टॉक एक्सचेंज, मुझे शर्त लगाना है। अब सर शर्त कौन सा लगाना, बढ़ने का शर्त कि कम होने का शर्त? आपको डर किस बात का? सर हमको डर इस बात का है कि रेट, डॉलर का रेट जो अभी साठ रुपए वो बढ़ना चाहे। तो हम गए स्टॉक एक्सचेंज के पास, हमने कहा स्टॉक एक्सचेंज हमें शर्त लगाना है और शर्त इस बात का लगाना है कि डॉलर का रेट बढ़ जाएगा, जिस बात का डर उसी में शर्त लगा। स्टॉक एक्सचेंज पूछेगा कौन सा वाला फ्यूचर में, वन मंथ की टू मंथ की, मैंने कहा मुझे थ्री मंथ वाले फ्यूचर में क्या रेट चल रहा है, बोले अभी रेट चल रहा है सिक्सटी वन। तो बोले इस पे आप शर्त लगा सकते हो और किस बात का बढ़ने का, मतलब कौन सा पोजीशन ले सकते हो, लॉन्ग पोजीशन, ठीक है ओके सर। तो लॉन्ग पोजीशन ले लिया हमने सिक्सटी वन, हम कह रहे हैं तीन महीने बाद रेट सिक्सटी वन से बढ़ेगा। तो कोई दिक्कत है क्या यहाँ तक? खास बात समझ, खास बात ये है, ये है कैश मार्केट, ये है एक्चुअल स्टॉक एक्सचेंज से हम कभी भी कभी भी डॉलर नहीं खरीदेंगे, एक्चुअली शर्त ही लगा सकते, डॉलर तो हमको बैंक से ही खरीदना पड़ेगा। लेकिन खास बात, अगर बैंक में डॉलर का रेट बढ़ेगा एक्चुअल में, तो स्टॉक एक्सचेंज में भी डॉलर का रेट बढ़ता है, पॉजिटिव कोरिलेशन होता है, मैंने ये बात बताया था। हालांकि बैंक के रेट्स अलग होते हैं और स्टॉक एक्सचेंज जिस पे आप शर्त लगा रहे हैं उसके रेट अलग होते हैं। तो थ्री मंथ के लिए हमने क्या शर्त लगाया कि सिक्सटी वन से बढ़ेगा। लग गई शर्त। सर ये 61 ऐसे दिया रहता है कि ऐसे दिया रहेगा, 3 मंथ फ्यूचर रेट 61। ओके, हमने लगा लिया शर्त। और कितने डॉलर्स पर लगाया हमने? एक लाख डॉलर्स पे लगा। ठीक 3 महीने हुए, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया, 3 महीने हुए तो 3 महीने बाद क्या हो गया सर? 3 महीने बाद रेट हो गया, रेट हो गया स्पॉट रेट, मतलब सर बैंक वाला रेट, और बैंक वाला रेट हो गया 62, तो हमको 62 के हिसाब से डॉलर खरीदना ही पड़ेगा, तो 62 लाख तो जाएगा जाएगा भाई, कोई रोक नहीं सकता। लेकिन हम स्टॉक एक्सचेंज के पास तो जाएंगे, हम स्टॉक एक्सचेंज हमने शर्त लगाया था कि 61 से बढ़ेगा, बताओ क्या रेट हो गया। और फ्यूचर मार्केट मतलब स्टॉक मार्केट ने कहा कि रेट हो गया 63, 63 रेट हो गया, 62.5 को काट दीजिए, 63 रेट हो गया। मैंने कहा मैंने शर्त ही तो लगाया था कि यार बढ़ेगा तो बढ़ गया, तो बढ़ गया सर, मतलब सर मतलब मतलब, मतलब सर सुनो ना सर सुनो, 62 भी 3 महीने बाद का रेट है, हाँ, और सर 63 भी 3 महीने बाद का रेट है, यस। ये किसका रेट है? बैंक का। ये रेट, रेट किसका? स्टॉक एक्सचेंज में हुआ। तो सर यहां तो हमको बैंक से एक लाख डॉलर 62 के हिसाब से खरीदना होगा, और साथ में स्टॉक एक्सचेंज से हमें 2 रुपए का प्रॉफिट है, एक लाख डॉलर है तो 2 लाख रुपए जीत गए, तो नो डाउट 62 लाख गया, पर 2 लाख मेरे पास स्टॉक एक्सचेंज से आ गया, इसको बोलते हैं वेरिएशन मार्जिन। तो मुझे एक्चुअल में कितने का गया? मेरा एक्चुअल में 60 लाख रुपए गए। अगर मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहा था तो मेरा 61 लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब सवाल यह है कि इसका प्रेजेंटेशन कैसे होगा। आ जाते हैं प्रेजेंटेशन। तो सबसे पहले हम बात करेंसी फ्यूचर की ही कर। और मैंने क्या बोला, जिस बात का डर उसी में शर्त लगाना। क्या डॉलर पेबल है? यस। इस बात का डर डॉलर के बढ़ने का, और बढ़ने के लिए हम कौन सा पोजीशन लेते हैं? लॉन्ग पोजीशन। और किस रेट पर लिया? 61। ये 61 से बढ़ेगा। पहला काम, पहला स्टेप नंबर 1 में आपको हमेशा ये करना होगा कि आप लॉन्ग पोजीशन ले रहे हैं कि शॉर्ट पोजीशन, पक्का। और जैसे ये फाइनल हुआ तो आपको नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालना होगा। हालांकि इस एग्जांपल में नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स वाली कोई बात नहीं। और सर नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के बाद गेन या लॉस निकालोगे किसमें? फ्यूचर में, मतलब स्टॉक एक्सचेंज से गेन हो रहा कि लॉस हो रहा। क्या आपका लॉन्ग पोजीशन? यस। रेट क्या हो गया? 63। तो सर उस हिसाब से हमको गेन हो गया कितने का। और उसके बाद सीधा कैश आउटफ्लो निकाल लेना। आपको डॉलर खरीदना ही पड़ेगा। कितना डॉलर खरीदना पड़ेगा? एक लाख डॉलर। 62 के हिसाब से 62 लाख गया, लेकिन गेन हो गया। और गेन ऑन करेंसी फ्यूचर कितना हो गया? 2 लाख। तो आपको कैश आउटफ्लो कितने का पड़ा? 60 लाख। आपको 4 स्टेप्स में काम करना ही पड़ेगा।
पहला, आप क्या कर रहे हो, लॉन्ग पोजीशन की शॉर्ट पोजीशन। दूसरा, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, वो मैं सिखाऊँगा आगे। तीसरा, गेन और लॉस ऑन फ्यूचर। और चौथा, कैश आउटफ्लो या इनफ्लो। ठीक है, और फॉरवर्ड कवर तो आपको पता है। करेंसी फ्यूचर इंपॉर्टेंट है भाई। पिछले अटेम्प्ट में करेंसी ऑप्शंस पे क्वेश्चन आया, क्वेश्चन आया था और कॉल और पुट दोनों मिलाकर, और एक कैंसिलेशन का क्वेश्चन। तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर फॉरेक्स छोड़ दे क्या, छोड़ दो भाई, क्या बोल सकता हूँ यार। सर फॉरेक्स तो आपका पचास घंटे का, तो क्या करूँ, रिवीजन में भी तो टाइम लग, इसमें भी टाइम लग रहा है, लगेगा, मुझे मालूम था लग की लगेगा। कोशिश कर रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी ख़त्म करने, बट कितने जल्दी करवाऊँ। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, बस इतना बोल सकता हूँ कि अगर ये रिवीजन वीडियो कर रहे हैं ना, कुछ अनकवर्ड नहीं रहेगा, हर टाइप का क्वेश्चन, क्वेश्चन मैं छोड़ ही नहीं रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, सर अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट को यूज करूंगा कि यस, तो क्या डॉलर पेबल है एक लाख, यस। स्पॉट ट्रेड दे रखा और कब पेबल है, थ्री मंथ, तो वन मंथ वाला हमारे काम का नहीं है। आईसीएआई या क्वेश्चन में जबरदस्ती वन मंथ का देगा तो उसे इग्नोर कर देना, हमारे काम का है थ्री। फॉरवर्ड रेट पहला सबसे अच्छा ऑप्शन है कि आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में जाइए, एक lakh dollar into seventy two point seven five मतलब seventy two lakh seventy five thousand का पेमेंट हो जाएगा, पहला ऑप्शन। सर दूसरा है कि आप करेंसी फ्यूचर, करेंसी फ्यूचर है ना, करेंसी फ्यूचर में जाइए और करेंसी फ्यूचर में अगर जाते तो इस बार एक कॉन्ट्रैक्ट में आपको नौ हज़ार डॉलर कम से कम और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट देखना पड़ेगा। वन मंथ वाला काम का नहीं, आप बैटिंग करोगे। अब ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको लॉन्ग पोजीशन लेना, शॉर्ट पोजीशन, बाय फ्यूचर या सेल फ्यूचर। ठीक है सर। सर क्योंकि डॉलर पेबल है, यस, और ये रेट जो है डॉलर का ही दिया है, यस, तो हमको डॉलर के बढ़ने का डर, तो हम उस हिसाब से कौन सा पोजीशन लेंगे, लॉन्ग पोजीशन 71.75 में, मतलब अपसाइड बैटिंग। पहला स्टेप खत्म। पहले स्टेप में क्या करना है, लॉन्ग पोजीशन या शॉर्ट पोजीशन। दूसरा हमको क्या करना, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। टोटल कितना डॉलर पेबल है, वन लाख और नाइन थाउजेंड डॉलर है, तो इलेवन पॉइंट वन वन आया। अब इसमें बच्चे परेशान हैं क्योंकि ऑप्शन में अलग होता है, फ्यूचर में अलग होता है। फ्यूचर में क्या होता है, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट को आप राउंड ऑफ कर देते हैं। ऑप्शन अलग बात है, ऑप्शन का ऑप्शन में बात करूंगा, राउंड ऑफ कर देते हैं। राउंड ऑफ करना आपको आता है। It means eleven point eleven one one आया तो मैंने इसको इलेवन कॉन्ट्रैक्ट ले लिया। अगर इलेवन पॉइंट एट वन होता तो मैं इसको ट्वेल्व कॉन्ट्रैक्ट्स ले लेता, डजेंट मैटर।
अभी यहाँ क्या है सर, अभी ये 11.11, तो मैंने कहा मैं 11 कॉन्ट्रैक्ट क्या कर रहा हूँ, लॉन्ग। लॉन्ग का मतलब समझ रहे हो, अपसाइड बैठे, दैट्स इट। पहला काम हो गया। दूसरा काम, तीसरे नंबर पे क्या बोला था सर, तीसरे नंबर पे हमें गेन या लॉस निकालना है। तो अब देखो, अब बताएगा ड्यू डेट पर, सर ये क्या है, ये बाद में बात करेंगे। ड्यू डेट पर रेट जो है, स्पॉट रेट मतलब वो बैंक की बात कर, और करेंसी फ्यूचर रेट मतलब करेंसी फ्यूचर रेट जिस पे आप शर्त लगाए थे वो रेट क्या हो गया, वो हो गया 74.25, और हमने लगाया था 71.75 से ऊपर जाएगा और बढ़ गया, बढ़ गया तो हमें गेन हो गया, तो वो गेन और लॉस ऑन करेंसी फ्यूचर निकालना पड़ेगा। कितने का गेन है, कितने डॉलर पर, एक डॉलर पे, टोटल 9000 डॉलर, टोटल कितने 11 कॉन्ट्रैक्ट, तो इतना हमारा गेन हो गया। इसको बोला जाता है वेरिएशन मार्जिन। यहाँ तो कोई दिक्कत है क्या? ठीक है, अब इसके बाद काम क्या होगा, हो गया सर यहाँ तक। अब क्या करना, अब निकाल रहे हैं हम cash outflow, cash outflow step number 4, हालाँकि मैंने लिखा नहीं, स्टेप नंबर 4। सर ठीक है, सबसे पहली बात सर हमको एक लाख डॉलर खरीदना ही पड़ेगा। यस, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया नहीं है तो हमें 73 के हिसाब से खरीदना होगा। यस, हमें 73 के हिसाब से खरीदना होगा। तो सर हमारा 73 लैक्स तो गया, नहीं तो, पर स्टॉक एक्सचेंज से हमें मिल जाएगा जितना प्रॉफिट हुआ, हमें इतना पैसा स्टॉक एक्सचेंज से मिल जाएगा, तो ये माइनस हो जाएगा। अब एक इंपॉर्टेंट, हम जानते हैं कि हमें करेंसी, अ, करेंसी फ्यूचर में, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में मार्जिन जमा करना होता है, तो कहीं ना कहीं मार्जिन की इंफॉर्मेशन दिया है, हमारे काम का है। 3 मंथ के लिए हमको बीस हजार रुपये मार्जिन जमा करना होगा एक कॉन्ट्रैक्ट पे। तो सर मार्जिन का पैसा तो वापस मिल जाता है, मिल तो जाता है, लेकिन पैसा तो ब्लॉक हो गया ना 3 महीने के लिए, तो उसका आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो लेना ही पड़ेगा। ओके, तो मैंने यहाँ क्या किया, ग्यारह इंटू बीस हजार इंटू दस percent into three by twelve, ये हो गया अपॉर्चुनिटी। तो ये भी पैसा हमारे पास से जा रहा है, ये भी पैसा जा रहा है, और ये पैसा जो है ये आ रहा है, जिसको बोलते हैं वेरिएशन मार्जिन। बहुत सारे बच्चों को दिक्कत ये आ रही है कि उन्होंने कहा कि सब कब प्लस करना कब माइनस करना हमको समझ में नहीं आ रहा। भाई ये भी कैश आउटफ्लो है, ये भी कैश आउटफ्लो, ये भी कैश आउटफ्लो, ये भी कैश आउटफ्लो है, और वेरिएशन मार्जिन मतलब प्रॉफिट है, तो आप समझदार हो यार, ठीक है। और सर अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करें तो कोई तामझाम नहीं, one lakh into seven point seven. और एक एग्जाम्पल, और ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट, ठीक है।
प्रॉब्लम तब होती है जब रेट डायरेक्ट कोट ना देकर इनडायरेक्ट दे देता है, तब समस्या। वही इसमें समझा। सेम चीज है, डॉलर पेबल है। सर करेंसी फ्यूचर की बात करें तो सर वन मंथ वाला हमारे काम का नहीं है, वन मंथ वाला काट दिया क्या? बिल्कुल काट दो। सर एग्जाम्पल में क्यों दिया? क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं इसलिए एग्जाम्पल में दिया। वन मंथ वाला काट दिया। अब बात करते हैं sir three month future. Three month future सबसे मुश्किल है कि आपको लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन कहाँ से समझ। सर डॉलर पेबल है तो डॉलर के बढ़ने का डर, तो वैसे तो हमको लॉन्ग पोजीशन लेना चाहिए, पर यार रेट किसका दिया है? रेट रुपीस का दिया है। डॉलर के बढ़ने का डर, पर आप डॉलर के विषय में नहीं सोच सकते, रेट जिसका दिया है उसके विषय में सोचना पड़ेगा। It means sir हमको कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा? शॉर्ट पोजीशन। भाई समझ। कुछ बच्चे क्या करते हैं, इसको डायरेक्ट कोट में कन्वर्ट करते हैं सर, अब वैसे बेटे होगा ही नहीं, फिर तो खेल ही खत्म हो जाएगा। आप कुछ बच्चे बोलते हैं सर वन से डिवाइड करके इसको हम, अ, उसका रेट बना देते हैं ना, किसका? नहीं भैया मत करो, ओके जैसा बताया है बस वैसे करो, ज्यादा दिमाग नहीं लगाओगे। रुपया दिया है तो हमको कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा? शॉर्ट पोजीशन। वही मैंने यहाँ लिखवा। स्टेप नंबर वन में आपको ये डिसाइड करना कि आपको long position short position final हो गए शॉर्ट पोजीशन, हम शर्त लगा रहे हैं कि इससे कम होगा, ठीक है। अब बात क्या है, number of contracts. Number of contracts कैसे आएगा? अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स ये दिया है कॉन्ट्रैक्ट साइज। अब समस्या क्या है? समस्या दूसरी समस्या आ गई है कि एक्सपोजर है डॉलर में और कॉन्ट्रैक्ट साइज है रुपीस में। इससे इसको तो डिवाइड कर नहीं सकते, या तो इसको चेंज कर दीजिए या तो कॉन्ट्रैक्ट साइज चेंज कर दीजिए। पर करेंसी फ्यूचर में या फ्यूचर हेजिंग में आईसीएआई ने कॉन्ट्रैक्ट साइज को चेंज नहीं किया, इसको चेंज किया, तो हम भी इसी को चेंज कर देते हैं। कितने डॉलर की बात हुई है और इस रेट पे हुई है, तो देखिए कितना रुपया लगेगा, और डॉलर दिया रुपीस का रेट दिया तो डिवाइड ही होगा। और हमने ये नहीं, हमने एक्सपोजर अमाउंट को किस में कन्वर्ट कर दिया, रुपीस, और उसको मैं हमने इससे डिवाइड कर दिया तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स आया गया, राउंड और राउंड ऑफ करने पे आ गया ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट। कौन सा पोजीशन है, शॉर्ट। पॉइंट नंबर टू भी हो गया। अब हमको क्या निकालना है, अब हमें निकालना है गेन और लॉस। देखिए एक बार सर हमने किया था कि इससे कम होगा, अब सीधा ड्यू डेट पे जाते हैं, सेटलमेंट। करेंसी फ्यूचर रेट हो गया ये, सर इससे ये हो गया, तो सर हमको तो गेन हो गया, कम हो गया ना यार, हाँ रुपया कम हो गया, तो कम होने पे फायदा, गेन और लॉस। हमें इतना डॉलर था, ये कम हो गया तो सर फायदा हो गया। अब समझ रहे हैं, यहाँ भी बड़ी गड़बड़ करते बच्चे। ये क्या कहना चाहता सर? ये कहना चाहता एक रुपए पर, एक रुपए पर इतने डॉलर का फायदा, ये भी डॉलर है, ये भी डॉलर है, एक रुपए पे इतने डॉलर का फायदा है, तो इतने रुपए पर, इतना रुपए है ना यार, छह लाख बावन हजार का एक कॉन्ट्रैक्ट इंटू ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट, तो सर इतने रुपए पे कितने डॉलर का फायदा? बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज है, सर आंसर रुपीज में आएगा कि डॉलर में? हे भगवान, आंसर रुपीज में आएगा कि डॉलर में? एक रुपए पे इतने डॉलर का फायदा, तो इतने रुपए पे कितने डॉलर्स का आंसर तो डॉलर्स में आएगा। अब बोलो ये हो गया, तो मैंने क्या नाम दिया था सर? इसको हमने नाम दिया था वेरिएशन मार्जिन। बहुत अच्छे, लास्ट काम करें सर, डॉलर लगेगा हमको कितना? एक लाख डॉलर, पर इधर से तो डॉलर मिल रहा है ना आपको स्टॉक एक्सचेंज, इस बार तो डॉलर ही मिल गया, तो अब हमको एक लाख डॉलर नहीं खरीदना पड़ेगा, माइनस कर देंगे। तो सर हमें इतने डॉलर्स खरीदना पड़ेगा, और किस रेट पे खरीदना पड़ेगा? One point zero three seven. याद रखना इस रेट पे कंफ्यूज मत होना, फॉरवर्ड रेट नहीं, ये वाला रेट है, ये कुछ और लिख देते ना सर, अब भाई लिख दिए, ये आ गया। और सर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो आएगा पंद्रह सौ, पंद्रह सौ था क्या? जैसे पंद्रह सौ रुपीज है ये, तो कोई दिक्कत नहीं, पंद्रह सौ रुपीज एक कॉन्ट्रैक्ट पे इंटू ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है दस percent into three by twelve, और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऐड हो जाएगा, तो इतना पैसा जाता। सर अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते तो कोई तामझाम नहीं था। ये थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट है सर, ये कहाँ दिया है? ये वाला दिया है, इससे डिवाइड कर देते फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। बाकी देख लेना, जिसमें पैसा कम जाएगा वो अच्छा, तो करेंसी। ये वाला एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, हालांकि, अ, हमारे बुक का क्वेश्चन है, अ, और मैंने इसको होमवर्क दिया, लेकिन ये आई सी ए आई का क्वेश्चन है और मॉड्यूल का क्वेश्चन है टी वाई के ट्वेंटी फाइव। तो सर आप क्वेश्चन नहीं करवाओगे, एग्जाम्पल क्यों करवाए? भाई मैं क्वेश्चन भी करवाऊंगा, पर इसी के जैसा और एक क्वेश्चन है, वो करवा दूं तो चलेगा ना? हाँ सर, तो टी वाई के ट्वेंटी फाइव जरूर है, पर मैंने ये आपको होमवर्क दे दिया, मैं वो वाला क्वेश्चन करवा, ऐसे ही क्वेश्चन है, पर मैं ये वाला क्वेश्चन करवा दूं तो चलेगा आपको? हाँ सर, ये वाला क्वेश्चन चल जाएगा। मैं करवाने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट। अगर मैं सिक्सटी एट करवा देता हूँ तो नो डाउट कि आपसे सिक्सटी सेवन बहुत आसानी से बने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी पढ़े।
पढ़ते हैं। X Y Z an export oriented business. Sir ये एक्सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग, यस, तो सर आने वाला है, ऐसा एरो बना दिया, आने वाला है। और आने वाला क्या है? डॉलर एक लाख आने वाला है, मतलब डॉलर के गिरने का डर। भाई जो चीज आ रही है कहीं उसका रेट कम ना हो जाए, डॉलर के गिरने का डर। और कब आने वाला है? सितंबर। आज की डेट कौन सी? एक जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तीन महीने बाद। रेट दिया है वन मंथ फॉरवर्ड, हमारे काम का नहीं, हमारे काम का है थ्री मंथ फॉरवर्ड। रेट किसका दिया सर? रेट रुपीस का दिया है, भगवान उल्टा सोचना पड़ेगा। तो सर अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करें तो वन लाख डॉलर और रुपया का रेट दिया तो डिवाइड करके सीधा सीधा कर लेंगे सर, तो ये आ गया। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करें तो सीधा सीधा आपके पास दिख रहा है। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में समस्या है ये नहीं। अब बात किसकी करें? फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। आराम से काम करेंगे। मैंने सबसे पहले करेंसी फ्यूचर ये दिया है और जून वाला काम का नहीं है, सितंबर वाला काम का है। सवाल ये है कि हमको लॉन्ग पोजीशन लेना कि शॉर्ट पोजीशन। सर देखो, हाँ बोलो, डॉलर आने वाला है, यस, डॉलर के गिरने का डर, पर रुपीस तो रेट, रेट तो रुपीस का दिया है, तो रुपीस के बढ़ने का डर, मतलब सर लॉन्ग पोजीशन, बस यही तो डिसाइड करना। बाय फ्यूचर बोल सकते हैं, लॉन्ग पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन और रेट आ गया इस पे। लॉन्ग पोजीशन मतलब बढ़ने का आपने शर्त लगा, point zero two one one. यहाँ तक दिक्कत है क्या? नहीं सर। तो स्टेप नंबर वन हो गया। स्टेप नंबर टू क्या आएगा? नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कैसे आएगा सर? देखो कॉन्ट्रैक्ट साइज है रुपीज में और ये है डॉलर, तो आपने बोला था कि हम कॉन्ट्रैक्ट साइज को चेंज नहीं करेंगे, इसको हम जिस रेट पे हमने शर्त लगाया उससे डिवाइड कर देंगे, तो एक्सपोजर अमाउंट आ जाएगा रुपीज में, और फिर उसको डिवाइड कर लेंगे four lakh seventy two thousand से, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक लाख को इससे डिवाइड किया उसको तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स आ गया दस कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग। ठीक है, अब हमको क्या निकालना? वेरिएशन मार्जिन। हमने शर्त लगाया कि इससे बढ़ेगा point zero two one one eight. अब देखो यहाँ लास्ट में रेट क्या हो गया सितंबर, point zero two one three four. Sir ये तो बढ़ गया, अब बढ़ने से क्या होगा? अब गेन कैसे निकले सर? दिस माइनस दिस, मतलब ये हुआ ना रेट सब बढ़ गया। कितने कॉन्ट्रैक्ट है? दस, और चार लाख बहत्तर हजार का कॉन्ट्रैक्ट साइज है। तो सर एक रुपए पे इतने डॉलर का फायदा, तो इतने रुपए पे कितने डॉलर का फायदा? Dollar seventy five, seven five five.
अब आने वाला है एक लाख और स्टॉक एक्सचेंज से मिला seven fifty five point two zero, तो टोटल इतना मिला और इसको हमने कन्वर्ट करवा दिया उस दिन के स्पॉट रेट। तो सर ये आ गया four seven two three six three eight. Sir अब बात करते हैं आगे मार्जिन। मार्जिन सर एक कॉन्ट्रैक्ट पे पंद्रह हजार जमा करना पड़ेगा, तो दस कॉन्ट्रैक्ट एक लाख पचास हजार का आठ परसेंट तीन महीने का अपॉर्चुनिटी वो हमने ले लिया, तो टोटल कैश इनफ्लो है ये। अब याद रखना कैश इनफ्लो ये भी आ रहा और ये भी आ रहा, और सर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट अब माइनस होगा, अब माइनस होगा, अब ये माइनस प्लस आप संभालना भाई। Sir forward no hedging, no hedging में कुछ करना ही नहीं है, जो होगा देखा जाएगा, हमने खुला छोड़ दिया, जो रेट हुआ उसी से कन्वर्ट कर ले करवा दिया, तो ये है नो। देख लो कौन सा अच्छा। Okay sir, question number sixty nine एक जैसा क्वेश्चन है तो इसको मैंने कटवा दिया। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी इसको भी कटवा दिया। बात समझ में आ रही है ना आपको? बड़े सारे क्वेश्चन इसलिए मैं थोड़ा स्लो करवा रहा हूँ, हो जाए तो हो जाए स्लो, एक घंटे में कौन सा क्या कर लोगे भाई? मतलब मैं क्या कहना चाहता हूँ कहा सब समझने की। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं नहीं सर चार घंटे में फॉरेक्स खत्म करो, नहीं हो रहा है भाई चार घंटे में, आप नहीं समझ रहे हो, क्या कर लूँ, कितना फास्ट पढ़ा दूँ। और आप स्पीड, आप, आप, आपका ये है कि यार एक घंटा एक्स्ट्रा निकालो, क्या फर्क पड़ेगा यार, एक घंटा वैसे भी आपका कहीं और चला जाएगा। सेवेंटी वन में कहीं कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक है पर कट ही कर दूँ ज़्यादा अच्छा। Question number seventy five T Y K thirty four, इसको मैंने करवाया नहीं था क्योंकि बहुत आसान क्वेश्चन था, मैंने इसको होमवर्क दे दी, पर सुनो करवा देता हूँ। सर चार लाख डॉलर हमें आने वाला है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट साइज एक हज़ार डॉलर है तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं, डिवाइड कर देना, पर अभी चार लाख डॉलर आने वाला है, चार लाख डॉलर आ रहा है। स्पॉट रेट और फ्यूचर रेट ये दे रखा, हमारे काम की बात है। अगर हम इसमें बैटिंग करें और डॉलर का ही रेट दिया तो हम शॉर्ट पोजीशन ले, जो आने वाला है उसके गिरने का डर, शॉर्ट पोजीशन फोर्टी फाइव पे, और फ्यूचर का रेट फोर्टी फाइव नहीं, ये तो फ्यूचर है, ठीक है। सपोज आफ्टर तीन महीने बाद अगर रेट forty four point five zero हो गया और स्पॉट रेट भी forty four point five zero हो गया, तो सुनोगे ध्यान से भाई, जो चार लाख आया उसको तो मैं forty four point five zero के हिसाब से भेज दूंगा, पर इसमें मैंने डाउनसाइड बैटिंग किया है तो मुझे कितने का फायदा हो जाएगा, पॉइंट फाइव इंटू चार लाख का, ये भी तो फायदा हो जाएगा, तो ये भी तो स्टॉक एक्सचेंज से मिलेगा। अब स्टॉक एक्सचेंज से जो डिफरेंस है वो मिल जाएगा और चार लाख ये भेज दूंगा, ठीक है, कर लोगे। तो इफेक्टिव रियलाइजेशन प्राइस बोला है वो आप निकालोगे यार।
तो ये एग्जाम में आया था, खैर सेम क्वेश्चन था तो मैंने कर। क्वेश्चन नंबर 72 अच्छा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 72 है टी वाई के 36। इसको समझाऊँगा, लेकिन उससे पहले एक क्वेश्चन करना जरूरी है, और वो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 73, और ये भी हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है टी वाई के 41, टी वाई। देखिए अच्छा क्वेश्चन है भाई, अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज देखना, पढ़ते एक बार। सर निट्रोजन लिमिटेड you company है और सर यूके की कंपनी है और is in the process of negotiating an order amount to euro 4 million. UK की कंपनी तो यूरो 4 मिलियन आने वाला है कि देना है? एक्सपोर्ट किया सर, एक्सपोर्ट सब दिख रहा मतलब यूरो आने वाला है। सर एरो बना दो ना, अच्छा लगे, इधर बनाता हूँ, बाकी तो जगह नहीं। यूरो 4 मिलियन आने वाला है, रिसीवेबल है, ठीक है। और बहुत कुछ कहानी दे रखा है। सबसे पहले पॉइंट नंबर 1 में क्या लिखा है, invoice the German firm in pound using the current exchange rate to calculate the invoice amount. क्या कहना चाहता सुनो, मैं कहाँ की फर्म हूँ, यूके की। आने वाला क्या है जर्मनी से, यूरो। डर तो है, डर को खत्म करने का एक ही तरीका, सामने वाली पार्टी से बोलिए कि भैया सुनो, आप दीजिए, कितने महीने बाद देने वाले हो, 6 महीने बाद, क्या जो भी होगा, आप जितने भी महीने बाद देने वाले हो, 6 महीने ही होगा, हाँ 6 महीने बाद देने वाले तो 6 महीने बाद दीजिए, पर भाई साहब हमारे यहाँ पाउंड चलता, पाउंड में इनवॉइसिंग कीजिए। It means अगर हम बिल बना रहे हैं ना, बिल, बिल इनवॉइस, तो इनवॉइस हम पाउंड का बनाएँगे और आप यूरो मत दीजिए, आप रिस्क आप देखिए, हमें तो पाउंड चाहिए बस, हमें यूरो नहीं चाहिए। और कितना पाउंड, बोले हम बता रहे हैं ना कितने पाउंड का बिल कर रहे हैं, यूरो 4 मिलियन आने वाला है, बोले आप यूज करना करंट एक्सचेंज रेट। तो चलो करंट एक्सचेंज रेट कहीं ना कहीं दिया होगा, ये रेट दिया पर रेट पाउंड का दिया। अब करंट एक्सचेंज रेट मैं कैसे यूज कर रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ यार मान लो यूरो आता, यूरो आता, अगर हमारे पास यूरो आता तो हम बैंक को यूरो दे देते, बदले में हमको बैंक क्या देता, पाउंड। अब पाउंड बैंक बेचता तो सर इससे कन्वर्ट कर लेते, यस इससे कन्वर्ट करते 4 million into one point seven seven zero, तो ये आ जाता one point one seven seven zero, तो हम इनवॉइसिंग कर देते इतने, हम बिल बना के पहुँचा देते, भैया इतना पाउंड चाहिए हमको 6 महीने बाद, that's it, हमारा टेंशन ही खत्म। इसको बोलते हैं इनवॉइसिंग।
सर करंट एक्सचेंज रेट बोला है तो यूज कर रहे हैं आप, बोला है उसने करंट। एक क्वेश्चन में उन्होंने एवरेज स्पॉट रेट बोला, एवरेज मतलब this plus this divided by two. Sir कौन सा क्वेश्चन है? इसी के पहले वाला सेम क्वेश्चन है। यहाँ जो शब्द किए लिया है उन्होंने एवरेज स्पॉट रेट यूज, तो मैंने एवरेज का मतलब बताया। एवरेज का मतलब होता है ये bid rate ask rate divided by two कर दिया, this is average spot, ठीक है। लेकिन यहाँ क्वेश्चन नंबर 72 भी आईसीएआई का क्वेश्चन है, टी वाई के 37, और दोनों क्वेश्चन एक जैसे दिखेंगे, एक ही है, बस यहाँ लिखा है शब्द एवरेज स्पॉट रेट और वहाँ शब्द लिखा है current spot rate, current इस एक्सचेंज रेट। करंट एक्सचेंज रेट में मैंने ये वाला रेट क्यों यूज किया वो मैंने आपको बता दिया। इस टॉपिक में मैं टाइम लगाऊँगा, आपको जल्दी आप फास्ट फॉरवर्ड कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर। यहाँ क्योंकि ये आता भी है और मुश्किल भी है, मुश्किल टॉपिक है, आता भी एग्जाम में तो भाई कर लो। सर दूसरा अल्टरनेटिव, दूसरा बोल रहा है कि भैया एक काम करो, दूसरा है कि आप इनवॉइसिंग मत कीजिए, इनवॉइसिंग यूरो में ही रहने दीजिए, आप फॉरवर्ड कवर कर लीजिए। ठीक है सर, फॉरवर्ड कवर तो क्या है, अब फॉरवर्ड कवर के लिए नो डाउट कि यही वाला रेट आएगा, बस यहाँ 55 और 60 यूरो सेंट्स दे रखा, सेंट्स का मतलब समझते हो ना, पैसा डिवाइडेड बाय 100 कर, तो सर 55 60 है असेंडिंग ऑर्डर में, तो सर ये प्लस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो देखो मैंने फॉरवर्ड रेट निकालते समय सेंट्स दिया तो 0.6 उठाकर नहीं किया, इसमें भी गलती होती है, 0.6 डिवाइडेड बाय 100, तो सर ये वाला रेट, और फिर मैंने डिवाइड कर दिया। तो फॉरवर्ड कवर करता हूँ, अगर हम फॉरवर्ड कवर करते तो भाई इनवॉइसिंग हो गया, फॉरवर्ड कवर हो गया। अब किसकी बात है, मनी मार्केट कवर भी डाल दो, नहीं। अब बोल रहा है कि अब हम करेंसी फ्यूचर में जा रहे हैं, चलो करेंसी फ्यूचर बोले कर, याद रखना कि लॉन्ग पोजीशन की शॉर्ट पोजीशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। कहाँ है करेंसी फ्यूचर, ये है सर करेंसी फ्यूचर ट्रेडिंग 1.1760, बस लॉन्ग की शॉर्ट, स्टेप नंबर 1 है। सर यूरो आने वाला, यूरो के गिरने का डर, पर पाउंड का रेट दिया तो पाउंड के बढ़ने का, तो सर हम लॉन्ग पोजीशन लें। पहला तो फाइनल हो गया, तो पहला फाइनल हो गया कि हमें क्या लेना चाहिए सर, हमें लॉन्ग पोजीशन लेना चाहिए, 1.176 से ऊपर जाएगा, इस बात की हम शर्त लगा। दूसरा क्या है, दूसरा है नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में मैंने कहा ना दिक्कत क्या आती है, ये जो साइज दिया है ये दिया है पाउंड में और ये दिया है यूरो, तो सर हम कॉन्ट्रैक्ट साइज को तो चेंज नहीं करते, इसी को 4 मिलियन यूरो को डिवाइड कर देंगे 1.1760 से, डिवाइड कर दिया तो सर यूरो आ गया है ये, ठीक है, ठीक है सर। और फिर ये भी पाउंड हो गया, ये भी पाउंड हो गया, तो 54.52 कॉन्ट्रैक्ट है, तो मैंने इसको 54 कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग बोल दिया।
यहाँ तक कोई दिक्कत की? यहाँ तक कोई दिक्कत। अब आएगा वेरिएशन मार्जिन। अब वेरिएशन मार्जिन को तो हमें पता करना पड़ेगा कि छह महीने बाद, छह महीने बाद बोले बैंक वाला भी रेट यही है और फ्यूचर रेट भी यही है, ठीक। सबसे पहले मैं देखूँगा कि गेन हो रहा है कि लॉस। 1.1785 हो गया सर, ये हो गया। और हमने शर्त लगाया था कि इससे बढ़ेगा, तो सर ये तो सीधा सीधा गेन हो गया। इतना यूरो एक पाउंड पे, तो इतने पाउंड पे कितना यूरो, मैं ऐसे निकालता हूँ, बाकी एक पाउंड पे इतने यूरो का फायदा, तो इतने पाउंड्स पर कितने यूरो का फायदा। तो अब दिक्कत नहीं है, यूरो ये आया सामने वाले से और वेरिएशन मार्जिन का ये मिल गया, तो टोटल आ गया, और जो टोटल है उसको इसी रेट से कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि स्पॉट भी बैंक वाला भी वही है, फ्यूचर वाला भी है सर ये आ। और सर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहीं दिया ही नहीं है, तो फिर क्यों हम जबरदस्ती यूज किया, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कहीं नहीं दिया है ना भाई। अच्छा क्वेश्चन, तो ये वाला क्वेश्चन इससे पहले वाला क्वेश्चन, दोनों में अंतर क्या है, सिर्फ एवरेज स्पॉट रेट का अंतर है, बाकी और क्या। करेंसी फ्यूचर की बचा हुआ फ्यूचर हेजिंग 74 कट कर सकते हो। अब आता था ऑप्शन हेजिंग। चलो जी, तो करेंसी ऑप्शन पे आ जाते हैं, ये और ज़्यादा मुश्किल टॉपिक है, बस खत्म। ओके सर, ऑप्शन याद है सर, दो टाइप के ऑप्शन होते हैं, call option, put option. Call option और पुट ऑप्शन। अगर प्राइस हमको ऐसा लगता है बढ़ने वाला है तो सर राइट टू बाय, अगर प्राइस बढ़ने वाला है तो हम कॉल ऑप्शन खरीदते हैं। जब हमको ऐसा लगता है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला, यहाँ क्या लगेगा, डॉलर का प्राइस बढ़ने वाला, और सर अगर प्राइस गिरने वाला है तो पुट ऑप्शन। हालाँकि कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन का बढ़ने के लिए कॉल, गिरने के लिए पुट, लेकिन एक इसका बुक का मीनिंग है। कॉल का मतलब होता है राइट टू बाय और पुट का मतलब होता है राइट टू सेल। इस अटेम्प्ट में ऑप्शन बायर के हिसाब से तो ठीक, ऑप्शन राइटर के एंगल से भी हेजिंग पूछा, बेहतरीन। तब बिल्कुल अगर कॉन्सेप्ट नहीं है ना, खेल खत्म है। कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है भाई। चलो, तो ऑप्शन को मैंने टोटल मिलाकर दो पार्ट में बांट दिया था, पार्ट ए और पार्ट बी। तो सबसे पहले मैंने कहा यार दो कैटेगरी के क्वेश्चन है, टाइप ए टाइप बी। तो पहली कैटेगरी कवर करें, टाइप ए। अब ध्यान से समझ सर, डॉलर पेबल है, मतलब सर डॉलर देने, डॉलर पे ये स्पॉट रेट है, फॉरवर्ड रेट है, तो सीधा फॉरवर्ड रेट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं अगर मैं कहूँ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में जाते हो। अब करेंसी ऑप्शन में स्ट्राइक प्राइस है सत्तर रुपये पच्चीस पैसे। डिसाइड ये करना है कि कॉल ऑप्शन की put option. Sir dollar payable है, मतलब हमको डॉलर खरीदना है, या फिर दूसरे एंगल में डॉलर के बढ़ने का डर, मतलब कॉल ऑप्शन। कॉल ऑप्शन और सत्तर रुपये पच्चीस पैसे से ऊपर होगा तो एक्सरसाइज कर। बात समझने की कोशिश करना। अब मुझे यहाँ बुक का लैंग्वेज यूज करना पड़ेगा। यहाँ मेरा जो एक्चुअल नॉलेज है ना, यहाँ प्रॉब्लम ये है कि मार्केट में जो चलता है वैसे नहीं होगा। इसका मतलब मैं समझाने की कोशिश करूँ, हाँ सर एक बार यहाँ समझा दो तो टेंशन ही खत्म हो जाएगा, पूरे ऑप्शन में ये चलेगा। अगर सर रेट 71 हो गया तो मैंने स्टॉक एक्सचेंज से कॉल ऑप्शन खरीदा है सत्तर रुपये पच्चीस पैसे में, रेट बढ़ने पे मैं कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज कर लूंगा और स्टॉक एक्सचेंज से डॉलर खरीद लूंगा एक लाख डॉलर सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के। सर कुछ भी बात करते, स्टॉक एक्सचेंज से डॉलर खरीदोगे, स्टॉक एक्सचेंज से तो डिफरेंस मिलेगा, पे ऑफ मिलेगा। नहीं भाई नहीं, प्लीज ऐसे ही करना जैसे मैं बोल रहा हूं। हम एक्चुअल में स्टॉक एक्सचेंज से डॉलर खरीदेंगे। कुछ भी करवा रहे हो सर, मजबूर हूं। ओके सर, अगर रेट हो गया 72 तो अभी भी ऑप्शन एक्सरसाइज करूंगा, और मैंने क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट कर रखा है कि मैं सत्तर रुपए पच्चीस पैसे के हिसाब से डॉलर खरीद लूंगा तो खरीद लूंगा। सर अगर रेट 69 हुआ तो, तो फिर यहां से फिर ऑप्शन लैप्स हो जाएगा और हम 69 के हिसाब से डॉलर खरीद। It means option hedging में आप एक्चुअल में स्टॉक एक्सचेंज से डॉलर खरीदोगे, ऐसा मान के करोगे तो ही होने वाला, नहीं तो नहीं होने वाला। हालांकि डिफरेंस भी ले लूंगा तो आंसर वही आएगा, पर प्रेजेंटेशन आईसीएआई के हिसाब से हो तो ज्यादा अच्छा। ठीक है सर, तैयार है। तो फाइनली क्या हो रहा, फाइनली भाई साहब हमने कॉल ऑप्शन खरीदा है और कितने के हिसाब से, सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से। कॉल ऑप्शन कब एक्सरसाइज होगा, जब प्राइस बढ़ेगा। प्रीमियम एक डॉलर पे फोर्टी फाइव पैसा प्रीमियम जाएगा आज, और जाएगा मतलब जाएगा, मार्जिन जैसा नहीं कि मार्जिन वापस मिल जाएगा, उस मार्जिन पे सिर्फ अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लेते हैं। यहाँ तो आपको प्रीमियम देना ही देना है, लॉस है आपके लिए, कॉस्ट है। पुट ऑप्शन को भूल जाते हैं, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बारह परसेंट ले रखा है। बोले डॉलर का प्राइस सत्तर रुपए दस पैसे भी हो सकता मैच्योरिटी को। सर ऑप्शन हम लैप्स कर लेंगे और हम सत्तर रुपए दस पैसे के हिसाब से मार्केट से डॉलर्स खरीद लेंगे। अगर 71.50 हुआ तो सर फिर हम ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे और फिर हम इसका नहीं खरीदेंगे, हम इस रेट पे खरीद लेंगे, ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, हम स्ट्राइक प्राइस पे डॉलर खरीदेंगे। अगर 72.25 हुआ तो भी हम मार्केट से नहीं खरीदेंगे, हमारा तो सौदा। It means क्या कहना चाहता हूं सर, इससे बढ़ा तो हम इसी रेट पे खरीद लेंगे, और अगर इससे कम हुआ तो जो कम हुआ उस रेट पे खरीदेंगे, यही चलेगा।
और इस बात की प्रोबेबिलिटी है कौन सा ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन बेटर है हमारे लिए, करेंसी ऑप्शन कि forward cover. Forward cover simple है, मैं करेंसी ऑप्शन, तो करेंसी ऑप्शन में वही स्टेप, स्टेप नंबर वन, कॉल या पुट। सर डॉलर के बढ़ने का डर तो कॉल ऑप्शन। स्ट्राइक प्राइस कितना, सत्तर रुपये पच्चीस पैसे, बदले में प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है, फोर्टी फाइव पैसा एक डॉलर के पीछे फोर्टी फाइव, ठीक है, ओके। अब यहाँ मुझे ये निकालना है क्या पेएबल है मेरा, एक लाख डॉलर अगर मैं देने वाला हूं तो उसके लिए तीन महीने बाद मेरे जेब से टोटल मिलाकर कितना रुपया जाने वाला है। प्लीज ये क्वेश्चन कर लेना, जरूरी है। मार्केट प्राइस क्या क्या हो सकता है, तो पहले मैंने यहाँ की मार्केट प्राइस को देखकर यहाँ सत्तर रुपये दस पैसे से इकहत्तर रुपये पचास पैसे और seventy two point two five. Sir इस पर ऑप्शन लैप्स हो जाएगा क्योंकि प्राइस कम है, प्राइस कितना सत्तर रुपये पच्चीस पैसे से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, तो यहाँ ऑप्शन लैप्स हो जाएगा और हम मार्केट से डॉलर खरीदेंगे। और अगर रेट बढ़ गया, क्योंकि इससे बढ़ गया, तो फिर यार हम सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से ही डॉलर खरीद लेंगे, ऑप्शन हम एक्सरसाइज करें। तो भाई डॉलर हमको इतने का भी पड़ सकता, इतने का भी पड़ सकता, इतने का भी पड़ सकता, और साथ में हमें प्रीमियम भी तो देना है, वो तो गया ही गया, तो फोर्टी फाइव पैसा प्रीमियम भी गया एक डॉलर के पीछे। तो अगर हमें एक डॉलर इतने रुपए का भी पड़ सकता है या इतने रुपए का भी पड़ सकता है या इतने रुपए का भी पड़ सकता है। सर एक लाख डॉलर पे मेरा मुझे सत्तर लाख पचपन हजार भी लग सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है point three. Seventy lakh seventy thousand भी लग सकता है और सेवेंटी लाख सेवेंटी थाउजेंड भी लग सकता है। तो उसके हिसाब से मैंने कैश आउटफ्लो निकाल लिया। This is expected cash outflow बोलना चाहिए। ओके, एक्सपेक्टेड कैश आउट। और क्योंकि प्रीमियम गया तो सर प्रीमियम जोड़ तो लिए बेटे, उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो लेना पड़ेगा, तो प्रीमियम पे बारह परसेंट तीन महीने का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी, तो उस हिसाब से मेरा जो कैश आउटफ्लो है वो है seven zero double six eight five zero. अगर मैं करेंसी ऑप्शन में जाता हूँ, अगर मैं फॉरवर्ड कवर करता हूँ तो seventy two lakh seventy five thousand. तो सर करेंसी ऑप्शन is, तो ये था टाइप ए। सर इसके क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स और ये है टी वाई के थर्टी नाइन।
X Y Z US firm will need pound three lakh, मतलब सर पेमेंट करना, कितना पेमेंट करना है सर? पाउंड थ्री, कितने दिनों में? 180 दिनों, ठीक है। अभी रेट क्या चल रहा है? दो, और 180 दिन बाद क्या हो सकता है? 1.96। अगर मैं फॉरवर्ड कवर करूं तो तीन लाख पाउंड, रेट पाउंड का ही दिया तो सीधा मल्टीप्लाई आएगा, और फॉरवर्ड कवर में मेरे पास से dollar five lakh eighty eight thousand जाएगा, और रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है। अब यहाँ सुनो, 180 डेज डिपॉजिट रेट, एक मिनट के लिए मुझे ऐसा लगता है कि यार ये पर एनम है, प्लीज इस क्वेश्चन को ध्यान रखना, ये पर एनम नहीं है, ये रेट छः महीने का ही है, आप इसको पर एनम मत लेना। और पर एनम सर इसको याद करेंगे कि आप तो कुछ और बोलते हैं, मैं क्या बोलता था, प्लीज इस क्वेश्चन के लिए भूल जाइए। ये 180 दिन का ही डिपॉजिट रेट है और ये 180 दिन का बोरिंग रेट है। बोले कॉल ऑप्शन भी अवेलेबल है, 180 दिन में एक्सपायर, एक्सरसाइज प्राइस है ये, और प्रीमियम देना पड़ेगा ये। और सिर्फ कॉल की बात किया तो हमें डिसाइड ही नहीं करना है कि कॉल लेना है कि पुट, कॉल ही लेना है। और प्राइस 180 दिन बाद ये हो सकता है, ठीक है। मांग क्या रहे हो भाई, क्या रहे हो? फॉरवर्ड कवर बता देंगे, money market cover, money market cover, option contract और नो हेजिंग, ठीक है, देखते हैं। तो सर फॉरवर्ड कवर तो ये आ गया, ये आ गया फाइव लाख एटी एट। बात करते हैं मनी मार्केट कवर, याद करो क्या करते थे सर। लाइबिलिटी है, मतलब एसेट क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। कहाँ बोलो, कहाँ बोलो, कहाँ सर? यूएस में। यूएस में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, तो इन्वेस्टमेंट का रेट है पाँच परसेंट, और पाँच परसेंट नहीं सर यूएस में कि यूके में, सॉरी के रहने वाले हो क्या? US firm will need pound three lakh in one eighty days, UK में इन्वेस्ट करना। मैं यूएस वाला हूँ सर, मनी मार्केट भूल गए थे, हाँ भूल गया था मैं, मैं पढ़ा नहीं था क्वेश्चन। सर मैं यूएस वाला हूँ, पाउंड का पेमेंट करना है, मतलब मेरा लाइबिलिटी है, तो यूके में मुझे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा साढ़े चार परसेंट, तो इसको प्लीज टू पॉइंट टू फाइव मत कर देना। तो सर इतना हमको पाउंड लगेगा आज उधर लगाने के लिए, इतना पाउंड के लिए हमें दो डॉलर, इतना डॉलर लगेगा। इतना डॉलर्स लाएंगे कहाँ से सर? यूएस से उधार लेंगे साढ़े पाँच परसेंट के हिसाब से। तो बोलो कैश आउटफ्लो कितना? सर कैश आउटफ्लो आ गया six zero five seven four one as per money market. तो कोई दिक्कत है यहाँ तक कोई?
आगे चले। अब भाई सबसे इंपॉर्टेंट है currency option, one by one करते हैं। करेंसी ऑप्शन कॉल ऑप्शन है, डॉलर वन पॉइंट नाइन सेवन है हमारा एक्सरसाइज प्राइस, इससे ऊपर होगा तो एक्सरसाइज, तो यहाँ लैप्स हो जाएगा, यहाँ लैप्स हो जाएगा, यहाँ एक्सरसाइज होगा। सर पहले प्रोबेबिलिटी लिख दे क्या, पहले पहले मार्केट प्राइस लिखा, पहले मार्केट प्राइस लिखा, यहाँ लैप्स, यहाँ लैप्स, मतलब यहाँ वन पॉइंट नाइन वन का खरीदेंगे और यहाँ वन पॉइंट नाइन फाइव का खरीदेंगे। वन पॉइंट नाइन सेवन से ऊपर होगा तो एक्सरसाइज। सर टू पॉइंट जीरो five हुआ तो फिर मैं मार्केट से क्यों खरीदूं, मैं तो डॉलर वन पॉइंट नाइन सेवन का खरीद लूं। और बदले में ये प्रीमियम है, दोनों को जोड़ दिया, मल्टीप्लाई किया प्रोबेबिलिटी से, तो ये आ गया। Opportunity cost sir pound three lakh पे डॉलर जीत, एक पाउंड पे इतना डॉलर, आंसर डॉलर में आएगा है ना यार, पता लगा सर डॉलर पाउंड को डॉलर से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा बेटे, ऐसे नहीं है। एक पाउंड के पीछे इतना डॉलर लग रहा है तो तीन लाख पाउंड के पीछे कितना डॉलर लगेगा, तो ये आ गया डॉलर। और यूएस में रेट कौन सा लेना सर, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, हमेशा बोरोइंग रेट लेना, हमेशा borrowing rate, borrowing rate five point five percent, six into six by twelve नहीं किया है तो total cash outflow currency option में। नो हेजिंग में क्या करना होता सर, नो हेजिंग में कुछ नहीं करना होता, ये रेट्स है, ये प्रोबेबिलिटी है, मल्टीप्लाई करो तो एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट आएगा और उससे मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ गया। और आश्चर्य की बात है हमें लिखना पड़ रहा है no hedging is better. Type A है, ठीक है सर, हो जाएगा। ये भी सेम क्वेश्चन है, कट करोगे तो भी चलेगा। अब है टाइप बी, ये, ये थोड़ा सा मुश्किल, ठीक है हम तैयार हैं। टाइप बी, मैं टाइम को देखते जा रहा हूँ, ज़्यादा टाइम लग रहा है पर क्या करें, लगेगा। सर डॉलर पेबल है डॉलर वन लाख, बेटे अब इसको अच्छे से समझना, इसमें वही जो फ्यूचर में करते थे ना, step number one, step number two, step number three, four, वही करने वाले। सर डॉलर पेबल है मतलब डॉलर ऐसा एरो बना दो क्या, यस, कितना, एक लाख मंथ में पेबल है। स्पॉट रेट दिया, फॉरवर्ड रेट दिया, अगर हम डॉलर खरीदेंगे फॉरवर्ड कवर में जाए तो एक lakh into seventy two point seven five, तो हमें बहत्तर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड का फॉरवर्ड कवर में कैश आउट। मुझे सबसे अच्छा है कि पहले फॉरवर्ड कवर तो निकाल लिया। ओके सर, अब सबसे पहला काम है डिसाइड करना कि कॉल की पुट। तो इसके लिए देखो कि एक्सरसाइज प्राइस कहाँ है सर, ये है, और ये जो दिया है ये दिया रुपीस पर डॉलर।
तो डॉलर के विषय में सोचना आपको लग क्या रहा है। मैंने लिखा क्योंकि डॉलर पेबल है तो डॉलर के बढ़ने का डर, और डॉलर के बढ़ने का डर तो हम कौन सा ऑप्शन खरीदेंगे, कॉल। और एक्सरसाइज प्राइस क्या है, 71। ओके, 71 पे हमने कॉल ऑप्शन खरीद लिया। अब ये टाइप बी है, अब हम ये नहीं सोचना कि 71 से ऊपर होगा तो एक्सरसाइज, वो से, वो बताएगा ही नहीं आपको कि मैच्योरिटी पे क्या होने वाला है। तो हमने कहा ठीक है भाई, हम 71 के हिसाब से कॉल ऑप्शन खरीद लिया। नो डाउट कि हमें प्रीमियम देना पड़ेगा 0.60 पर डॉलर। पहला काम क्या है ऑप्शन हेजिंग में, पहला काम है सर कि हम ये डिसाइड कर लें कि कॉल ऑप्शन की पुट ऑप्शन कर लिया। आगे चले, अब आता नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स। सर ये भी डॉलर है और ये भी डॉलर है तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकल गया 11 कॉन्ट्रैक्ट। अब यहाँ याद रखना, यहाँ याद सर फ्रैक्शन हमेशा इग्नोर करेंगे, हाँ भाई फ्रैक्शन हमें सर 11.84 आता तो भी, तो भी मैं 11 कॉन्ट्रैक्ट ही लेता। हमें राउंडेड ऑफ करना है होल, होल नंबर में, मतलब फ्रैक्शन को आपको इग्नोर करना है, फ्रैक्शन के लिए हम फॉरवर्ड कवर करते हैं। तो ऑप्शन हेजिंग में हमने कितना कॉन्ट्रैक्ट किया, 11, ठीक है। पहला नाम ये हो गया, दूसरा नंबर ये हो गया। तीसरे नंबर पे सीधा सीधा हम कैश आउटफ्लो निकालते हैं। अब कैश आउटफ्लो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है सर, हम तैयार हैं। अब बताओ आपका एक कॉन्ट्रैक्ट साइज, कॉन्ट्रैक्ट साइज था 9000 डॉलर और आपने टोटल ग्यारह हजार, ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट किया, तो आपने 99,000 डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया ऑप्शन के थ्रू 71 के हिसाब से, तो नो डाउट कि आपको seventy lakh twenty nine thousand जाएगा। कब जाएगा? 3 महीने बाद या जो भी हो सर। लेकिन इससे कम हुआ तो हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे, हम तो कम में खरीद लेंगे। बेटे कम का सोचो ही मत ना यार, ये तो पक्का कि 71 से ऊपर नहीं लगेगा ना, बस बात खत्म। अब बचा एक हजार डॉलर तो, अ, अनहेज हो गया, मतलब ऑप्शन के थ्रू कवर कितना हुआ 99,000, 71 के हिसाब। अब बात है कि अनकवर्ड पोर्शन का क्या एक हजार डॉलर, हमें तो उधर सामने वाले को तो 99,000 डॉलर देना है ना, 1 लाख डॉलर देना है, उसमें 99,000 तो आपने ऑप्शन के थ्रू कवर कर लिया, लेकिन एक हजार डॉलर तो अनकवर रह गया। बोले उसके लिए कर लेना फॉरवर्ड कवर। ओहो, और फॉरवर्ड रेट तो आपको पता है seventy two point seven five forward cover. ये दो चीज तो जैसे तैसे झेल लेते हो, प्रीमियम भी तो देना पड़ेगा। प्रीमियम कब देना पड़ेगा, कितना देना पड़ेगा? 99,000 डॉलर आपने ऑप्शन के थ्रू कवर किया, उस पे 60 पैसा तो प्रीमियम गया आपका, एक डॉलर पे 60 पैसा तो 99,000 पर 59,400।
ये पैसा, मतलब तीन चीजें आपको करनी ही करनी है किसी भी हालत। पहला ऑप्शन के थ्रू कितना कवर कर रहे हैं, दूसरा फॉरवर्ड कवर के थ्रू कितना, और तीसरा प्रीमियम। सर प्रीमियम पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट नहीं लिया है इंस्टीट्यूट ने, लेना चाहिए सर, हम ले सकते हैं कि ले सकते हो, पर जब इंस्टीट्यूट ने नहीं लिया तो हम क्यों, मतलब सर टाइप ए में लिया है, टाइप बी में नहीं लिया, ऐसे कैसे यार, याद, याद करना पड़ेगा, ऐसे कैसे कुछ नहीं होता। तो टोटल कैश आउटफ्लो फॉरवर्ड कर, मतलब सर ये जो बी कैटेगरी का क्वेश्चन है उसमें हमें ये नहीं सोचना कि मैच्योरिटी को अगर प्राइस ये हो गया तो वो हो गया तो वो कुछ नहीं सोचना। आज के दिन सोचना है कि यार हमें इससे ज़्यादा तो लगेगा नहीं किसी, एक ये जाएगा, अनकवर्ड पोर्शन को फॉरवर्ड कवर करेंगे और तीसरा प्रीमियम करेंगे। ठीक है सर, बात समझ में आगे चले। अब थोड़ा उल्टा वाला, उसमें ज़्यादा दिक्कत होती, मतलब रेट दूसरा, डॉलर रिसीवेबल, मतलब सर डॉलर आने, हाँ एक लाख डॉलर आने, कब आने वाला है? तीन महीने में। भाई साहब रेट रुपीस का दिया है और डॉलर आने वाला है, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा पर रेट तो बैंक रुपया बेचेगा, मतलब इस रेट से अगर हम फॉरवर्ड कवर कर रहे हैं तो एक lakh divided by point zero one four seven, तो फॉरवर्ड कवर में तो आंसर आ जाएगा। सवाल है ऑप्शन, ऑप्शन में पहले ये डिसाइड कर ले कि कॉल या पुट। सर डॉलर आने वाला, डॉलर आने वाला तो डॉलर के गिरने का डर, मतलब रुपया का बढ़ने का डर, मतलब call option by call option, बस इतना ही सोचना है यार। और एक्सरसाइज प्राइस कितना है सर? ये दिया है, यह है point zero one four five, ये एक्सरसाइज प्राइस। और प्रीमियम कितना है? Point double zero triple zero eight पर रुपीस। यहाँ तक ठीक है, हमको ये डिसाइड हो गया कि हमें कौन सा ऑप्शन खरीदना है, कॉल। अब बात किसकी होगी? नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स तो निकालना पड़ेगा। अब दिक्कत क्या है यार, ये है डॉलर और ये है रुपीस, तो ठीक है ना यार, इसको हम, अ, उसमें रुपीस में कन्वर्ट कर सक-, कर सकते हो, आंसर एक ही आएगा। पर इंस्टीट्यूट ने फ्यूचर में कॉन्ट्रैक्ट साइज को डॉलर में कन्वर्ट किया, गलत है। हाँ पर मैं तो वही करवाऊँ जो आईसीए। आप इसको भी रुपीज में कन्वर्ट कर सकते हो, पर आईसीएआई ने रुपीस जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है ना उसको डॉलर में कन्वर्ट किया है, और किस रेट से, स्ट्राइक प्राइस से। तो रुपीस का रेट दिया, रुपीस ही दिया, तो सीधा मल्टीप्लाई हो गया, तो ये आ गया contract size in dollar eight nine nine zero. अब तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकाल सकते हैं, एक lakh divided by eight nine nine zero. Fraction को कभी भी हम फॉरवर्ड कवर करते हैं, याद रखना आप फ्रैक्शन को फॉरवर्ड कवर करेंगे, लेकिन फ्यूचर करेंसी फ्यूचर में ऐसा नहीं होता, हम राउंड ऑफ कर लेते थे ना। तो टोटल कितना हो गया, ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट। मैं लिखते हुए चलना भाई, मैं बहुत स्पीड से बोल रहा हूँ। ये भी हो गया। अब क्या करना, आप कैश आउटफ्लो निकालना बस, और कुछ नहीं। तीसरा स्टेप, पहले ऑप्शन हेजिंग की बात करो। एट नाइन नाइन जीरो एक कॉन्ट्रैक्ट, ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट किए हैं, तो सर इतना डॉलर ना यार, eight nine nine zero into ग्यारह, तो सर इतना डॉलर ऑप्शन के थ्रू। रेट किसका दिया, रुपीस का डिवाइड होगा, और किस रेट से, point zero one four five. तो ऑप्शन के थ्रू जो हेजिंग हुई है वो इतने डॉलर की हो चुकी है और उस पर हमारा इतना पैसा जाएगा। यहाँ डिवाइड किससे किया मैंने, स्ट्राइक प्राइस। और बचा हुआ किसके थ्रू होगा, फॉरवर्ड। और फॉरवर्ड रेट आपको पता है, बचा हुआ फॉरवर्ड का, बचा हुआ फॉरवर्ड का। अब बचा प्रीमियम। अब प्रीमियम सोच समझ के करना पड़ेगा। आ जाए प्रीमियम पर। अब प्रीमियम का सोचो सर, टोटल छह लाख बीस हजार का एक कॉन्ट्रैक्ट, तो टोटल ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट है। हाँ बोलो, हाँ छह लाख बीस हजार, तो सर ये आ गया sixty eight lakh twenty thousand rupees. अब वो बोल रहा है एक रुपए पर इतने डॉलर प्रीमियम देना पड़ेगा, एक रुपए पे इतने डॉलर, तो इतने रुपए पर कितने डॉलर, तो आंसर किसमें आएगा प्रीमियम का सर, डॉलर में आएगा, आंसर आएगा डॉलर में। ओके, तो सर प्रीमियम हमको डॉलर में जमा करना पड़ेगा, यस, क्या कर सकते डॉलर सर कब जमा करना पड़ेगा, आज। तो मुझे कैश आउटफ्लो तो रुपीज में दिखाना ना, मैं यहाँ डॉलर नहीं लिख सकता, तो इसको मुझे किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, रुपीज में। तो सर कौन सा रेट, बिड की आस्क, डॉलर, मुझे डॉलर खरीदना पड़ेगा ना यार, डॉलर में प्रीमियम जमा करना। आओ सर तो बताओ रेट क्या है सर, कौन सा रेट, स्पॉट रेट, और स्पॉट रेट दिया हुआ है, डॉलर खरीदना पड़ेगा, मतलब बैंक रुपया खरीदेगा point zero one four two, answer आ गया इतना। ये भगवान, ये तीन चीजें कसम खा लो, ये तीन चीजें आएगी आएगी हर क्वेश्चन में आएगी, लगभग हर क्वेश्चन।
एक ऑप्शन हेजिंग, ऑप्शन के थ्रू कितना कवर, जो अनकवर्ड है उसके लिए फॉरवर्ड, और तीसरा अक्सर प्रीमियम जो आएगा वो डॉलर में आएगा, तो उसको रुपया में कन्वर्ट कराने के लिए हमको कौन सा रेट लेना पड़ेगा, स्पॉट रेट। मतलब यार यहाँ आएगा एक्सरसाइज प्राइस, स्ट्राइक प्राइस, यहाँ आएगा फॉरवर्ड रेट, और यहाँ आएगा प्रीमियम के लिए कौन सा रेट आएगा, स्पॉट। सर ये ज़्यादा मुश्किल है, हाँ मैं जानता हूँ। बनाए क्वेश्चन, यस। तो क्वेश्चन नंबर 78 टी वाई के 40 पढ़ते। पढ़े भाई, छोड़ मैं नहीं सकते, अच्छा है अगर मैं कम समय में करवा रहा हूँ आपको, 60 घंटे की क्लास है मेरी रेगुलर में, और एक्स कितने क्वेश्चंस रेगुलर वाले बच्चे तो सर यूके इंपोर्ट कर, इंपोर्ट कर रहा, इंपोर्ट का निशान मतलब इंपोर्ट मतलब सर एरो ऐसा बनेगा ना, पेमेंट करना, और पेमेंट ये यूके वाला है ना, ये पेमेंट करना है डॉलर, वो इंपोर्ट किया तो पेमेंट करना। From one of the US supplier the amount is payable, और कब पेबल है, 6 month. The relevant spot rate, spot rate दे रखा है डॉलर पर पाउंड, डॉलर दिया ना तो डॉलर पर पाउंड, पाउंड का रेट दिया, स्पॉट ऑफ फॉरवर्ड, बोरिंग रेट 7%, 5.5% और साढ़े, ठीक है, और करेंसी ऑप्शन का ये दे रखा। पहले तो फॉरवर्ड कवर की बात करते हैं। सर हमको डॉलर खरीदना है, मतलब पाउंड का रेट दिया, बैंक पाउंड खरीदेगा ये वाला रेट, और ये डॉलर ये पाउंड है सर डिवाइड हो जाएगा। इसलिए ये वाला क्वेश्चन तो किया हुआ है हमने। मनी मार्केट कवर मैं नहीं समझा रहा हूँ, वो आप कर लोगे। मनी मार्केट कवर ये क्वेश्चन हमने किया। मैं बात किसकी करूंगा, मैं बात सिर्फ करूंगा करेंसी ऑप्शन की, ठीक है। तैयार हो? सबसे पहले कॉल या पुट, कॉल या पुट, कॉल या सर डॉलर जाने वाला है, डॉलर के बढ़ने का डर, पर रेट तो पाउंड का दिया, तो पाउंड के गिरने का डर मतलब पुट ऑप्शन। पहला तो हो गया भाई पुट ऑप्शन गया, पुट ऑप्शन कुछ नहीं करना होता, बस ये दिखाना होता कि कॉल खरीद रहा है कि पुट खरीद रहा है। स्ट्राइक प्राइस ये है और प्रीमियम हो गया ये, ठीक। पहले वो लिख दिया कि हम कौन सा ऑप्शन खरीद रहे हैं। मेरे ख्याल से आपको दिख रहा है।
अभी दिख रहा होगा, पुट हो गया सर। उसके बाद number of contracts, number of contract का मैंने रूल्स क्या सिखाया था, ये है डॉलर और कॉन्ट्रैक्ट साइज है पाउंड में, तो यार चेंज तो करना पड़ेगा। चेंज क्या करें, डॉलर को चेंज करें कि पाउंड का ऑप्शन चल रहा है सर, पाउंड को चेंज कर देते हैं। ये पाउंड है और कौन सा स्ट्राइक प्राइस पे, सर स्ट्राइक प्राइस ये स्ट्राइक प्राइस पाउंड का दिया है कि डॉलर का, सर स्ट्राइक प्राइस दिया जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है पाउंड, और सर ये क्या दिया है, सर ये दिया है डॉलर पर पाउंड, डॉलर पर पाउंड है ना, पाउंड ये भी पाउंड सर मल्टीप्लाई हो जाएगा बारह हज़ार पाँच सौ into one point seven zero, तो सर डॉलर आ जाएगा। अब कॉन्ट्रैक्ट साइज को मैंने चेंज करके डॉलर में कन्वर्ट कर लिया, बारह हज़ार पाँच सौ का था उसको मैंने डॉलर में कन्वर्ट किया और नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकला 17.17, तो 17 के लिए फॉरवर्ड कवर करेंगे, 17 कॉन्ट्रैक्ट फाइनल हो गए, 17 कॉन्ट्रैक्ट कौन सा, पुट ऑप्शन। आगे चले, इसके बाद कैसा आउटफ्लो निकालते हैं, तो सबसे पहले ये डिसाइड होगा कि यार ऑप्शन के थ्रू कितना कवर हो रहा है। सर 17 कॉन्ट्रैक्ट इंटू बारह हज़ार पाँच सौ, इक्कीस हज़ार दो सौ पचास जैसे बोलो सर, एक कॉन्ट्रैक्ट है, एक कॉन्ट्रैक्ट है इक्कीस हज़ार दो सौ पचास का, तो 17, तो इतना डॉलर हम खरीद लेंगे किस रेट से, 1.70 के हिसाब से, तो सर इतना पाउंड लग जाएगा। तो इतना डॉलर हमने किसके थ्रू कवर कर लिया, ऑप्शन के थ्रू कवर कर लिया। अब बचा हुआ डॉलर फॉरवर्ड कवर, बचा हुआ dollar forward cover, forward cover तो आपको आता है, तो ये आ गया। जो समस्या सबसे ज्यादा होती है बच्चों को वो होती है प्रीमियम। एक पाउंड पर इतना डॉलर प्रीमियम, तो बारह हजार पाँच सौ इंटू सत्रह, इतने पाउंड्स पर इतना कॉन्ट्रैक्ट पे कितना डॉलर, तो इतना डॉलर बीस हजार चार सौ आंसर डॉलर में आएगा। और ये बीस हजार चार सौ डॉलर आज मुझे खरीदना पड़ेगा इस रेट, स्पॉट रेट। और स्पॉट रेट पे क्या है, स्पॉट रेट हमको मालूम है one point five six one seven ले लेंगे, डॉलर खरीदना पड़ेगा। ये आ गया total, this this this, answer कितना आ गया। और चाहो तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मन करेगा तो ले लेना, पर मैं कहता हूँ यार जो आईसीएआई ने किया वो कर दो बस बात। यार ये तीन चीज निकाल लिया ना ऑप्शन हेजिंग में, बात खत्म। एक तो आ, हमारा ऑप्शन के थ्रू कवर, दूसरा अनकवर्ड पोर्शन किसके थ्रू, फॉरवर्ड कवर, और फिर उसके बाद क्या जाएगा प्रीमियम। ठीक है, अब मेरे पास बोर्ड नोट्स नहीं है, हाँ इसलिए मेहनत लगी। लोग बच्चे बोलते हैं सर लेक्चर रिवीजन ही तो डालना है यार, क्या है आपको रिवीजन करने में कितना टाइम लग जाएगा। टाइम लगता है भाई, इतना आसान नहीं है जितना आप समझ।
क्वेश्चन नंबर 79 अच्छा क्वेश्चन है, मैंने बोर्ड नोट से निकाला है उसका, मतलब मैंने स्क्रीनशॉट लिया होगा पक्का। ओके सर, सर कोई इंडियन फर्म है, बिल्कुल इंडियन फर्म है, will need to pay Japanese yen. Sir yen पे, सर इंडियन फर्म है और येन का पेमेंट करना है, येन जाने वाला है, कितना जाने वाला है, 5 लाख। रहा है कि नहीं है? और कब जाने वाला है, 30 जून को येन जाने वाला है। In order to hedge the risk involved in foreign currency transaction, the firm considering दो अल्टरनेटिव है, या तो फॉरवर्ड कवर करे या तो करेंसी ऑप्शन। देख लेते हैं। फर्स्ट अप्रैल स्पॉट दिया है और 3 मंथ फॉरवर्ड, हमारे लिए 3 मंथ फॉरवर्ड है। रेट किसका दिया है सर, येन पर रुपीस दिख रहा है, येन पर रुपीस ही है, ठीक है। ओके सर, अब हम तैयार हैं। सर रुपया का रेट दिया है, हाँ जी रुपीस का रेट दिया सर। येन जान तो हम मतलब हमसे रुपया खरीदेगा, रुपये का रेट दिया ना, हम बैंक को रुपया देंगे इस रेट पर। फॉरवर्ड कवर तो हो गया, वन येन ये है और रुपीस का रेट दिया मतलब डिवाइड हो जाएगा, और ये आ गया 25347, 53 अगर हम फॉरवर्ड कवर करें। अब बात किसकी होगी, अब बात है सर करेंसी ऑप्शन। सबसे पहले क्या डिसाइड करेंगे, कॉल या पुट। येन जाने वाला है, येन के बढ़ने का डर, पर रेट तो रुपये रुपया के गिरने का डर, मतलब पुट ऑप्शन। थैंक गॉड, जैसे पुट ऑप्शन आया ना क्लिक कर लो put option. Number of contracts के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइज दिया ही नहीं है, तो फिर सोचना क्या, <coughs> येन 5 लाख और स्ट्राइक प्राइस पूरा ले लो 2.125। <coughs> सर इस ये भी हो गया, तब प्रीमियम देना पड़ेगा, यस एक रुपए पर इतना, तो यहाँ रुपए तो निकालो कितना रुपए, 5 lakh divided by 2.125, sir रुपए आया रुपीज 35294। एक रुपए पे इतना येन प्रीमियम, इतने रुपए पे कितना येन, आंसर कितना आएगा येन में, और ये येन हमको खरीदना पड़ेगा, इस रेट से हम डिवाइड कर देंगे स्पॉट रेट से। देखते हैं, पहली बात पुट ऑप्शन, रेट फाइनल हो गया, प्रीमियम फाइनल हो गया, ठीक है चले, यस सर। तो 5 लाख इतना जा रहा है, इतने रुपए पे इतना, ये एक रुपए पे इतना येन, तो इतने रुपए पे कितना येन, ठीक है, और डिवाइड किससे कर रहे हैं हम, spot rate. Number of contract नहीं निकाला क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट साइज नहीं दिया, हो जाएगा।
फॉरेन करेंसी एक्सपोजर के बाद मैं नहीं कर पाऊँगा रिकॉर्ड, थर्ड पार्ट आएगा, थर्ड पार्ट आएगा भाई, इतना स्पीड से करूँगा, थर्ड पार्ट आएगा। खैर मैं क्लास के बाद बता बात करता हूँ इसमें। ठीक है सर, आगे चल रहा है currency option. Question number 80 भी अच्छा क्वेश्चन है और क्या AFM मॉड्यूल का है? यस, टी वाई के 36। सब क्वेश्चन जानदार क्वेश्चन। पढ़े क्या सर एक बार? यस, थोड़ा बड़ा कर लूँ इसको। बोले कोई अमेरिकन फर्म है, is under obligation to pay. America में क्या चलता है? यूएस, अमेरिका मतलब यूएस डॉलर ना यार। और सर पे करना है, और क्या पे करना है? कैनेडियन डॉलर। और कितना कितना पेमेंट करना है? बोले दस लाख दस हज़ार का पेमेंट है, दस लाख दस हज़ार। कुछ थर्टी फर्स्ट जुलाई को पेमेंट करना है, कुछ थर्टी सितंबर को पेमेंट करना है। ठीक है, एक का बता दूँगा तो दूसरे का तो ऑटोमेटिक हो जाएगा। सिंपल सी बात है, दस लाख दस हजार डॉलर का पेमेंट करना है। कब पेमेंट करना है? इकतीस। The firm is risk averse and policy hedge करना है रिस्क, बाकी बात चाहो तो बोले आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पे जा सकते हो, चाहो तो आप ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, आज की डेट है तीस जून और मैं बात किसकी कर रहा हूँ अभी? इकतीस जुलाई वाले की। कोटेशन दे रखा है और कोटेशन दे रखा है यूएस डॉलर पर कैनेडियन डॉलर, ये इंपॉर्टेंट है, डॉलर पर कैनेडियन डॉलर। स्पॉट है, वन मंथ फॉरवर्ड है, थ्री मंथ फॉरवर्ड। आगे बढ़े, price for Canadian dollar पर US dollar option on a US stock exchange, cents में दे रखा है, सेंट्स पर कैनेडियन डॉलर, ठीक है, चल जाएगा। सेंट्स पेबल ऑन परचेस, मतलब सर ये प्रीमियम की बात कर रहा है, हाँ जो प्रीमियम है वो सेंट्स में है। पेबल परचेस, ऑप्शन परचेस करने पे जो देना पड़ता है वो तो प्रीमियम है, और प्रीमियम जो दिया ना वो सेंट्स में दे रखा, मतलब यूएस डॉलर में ही दिया पर उसमें सेंट्स में दे रखा। कॉन्ट्रैक्ट साइज भी दिया है कैनेडियन डॉलर फिफ्टी थाउजेंड। वाह, रुको रुको रुको, इस बार कॉन्ट्रैक्ट साइज को कन्वर्ट मत कर देना, क्योंकि ये भी कैनेडियन डॉलर है और ये भी कैनेडियन डॉलर है, तो कॉन्ट्रैक्ट साइज सीधा सीधा निकल जाएगा, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। और कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन, तो सबसे पहले दिया है सर डॉलर पर कैनेडियन डॉलर, हमको पेमेंट करना है किस चीज का? कैनेडियन डॉलर। तो सर कैनेडियन डॉलर के है ना, डॉलर पर कैनेडियन डॉलर है ना भाई, हाँ सर डॉलर, तो सर सर कैनेडियन डॉलर के बढ़ने का डर और कैनेडियन डॉलर का ही रेट दिया है, तो सर कॉल ही आएगा, पुट तो बेकार हो गया, पुट को छोड़ दो। अब स्ट्राइक प्राइस ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, और ये क्या है? ये प्रीमियम है, जुलाई वाला ऑप्शन के सितंबर वाला ऑप्शन, ठीक है। और प्रीमियम किसमें है? सेंट्स में, मतलब सर डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना पड़ेगा, यूएस डॉलर सेंट्स में।
पर सर हम ये इस स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शन खरीदे कि इसका कि इसका, वो आगे बताया क्वेश्चन। उन्होंने कहा according to the suggestion of finance manager of if option are to be use one month option should be bought at strike price. बोले जो वन मंथ वाला है ना वो 94 सेंट्स ले लेना, मतलब ये ले लेना कौन सा वन मंथ वाला, मतलब वो दस लाख दस हजार वाला, ये इस, इस स्ट्राइक प्राइस पे काम करना। और बोले जो थ्री मंथ वाला है उसके लिए आप स्ट्राइक प्राइस ले लेना 95, ये थ्री मंथ वाले के लिए, ठीक है। और जो रिमाइंडर जो बचेगा उसके लिए आप रिस्क बियर कर लेना, और जो फॉरवर्ड रेट है वही आपका फ्यूचर का स्पॉट रेट हो जाएगा, ठीक है भाई, फॉरवर्ड कवर कर लेंगे, वही आपका स्पॉट रेट है। बताइए कौन सा सर, पहले दस लाख को दस हजार वाला करें क्या है सर, पहले फॉरवर्ड कवर करें क्या? फॉरवर्ड कवर में क्या करना, फॉरवर्ड कवर में कुछ नहीं करना, दस लाख दस हजार Canadian dollar, Canadian dollar sir point nine three zero one से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर मैं बात करूं फॉरवर्ड कवर का तो बिल्कुल सिंपल, तो फॉरवर्ड कवर बाद में, पहले करेंसी ऑप्शन, फॉरवर्ड कवर तो सीधा मल्टीप्लाई करके आ जाएगा। करेंसी ऑप्शन की बात, तो सर करेंसी ऑप्शन में पहले हमको ये डिसाइड करना होता है कॉल की पुट, तो कॉल ऑप्शन तो वन मंथ वाले के लिए लिख-, लिखेंगे कि यार कॉल ऑप्शन खरीदेंगे स्ट्राइक, स्ट्राइक प्राइस पे और इतना प्रीमियम पे करेंगे। पहला पॉइंट तो वो हो गया। बाई करेंगे कौन सा option, call option, strike price हो गया ये, ठीक है, और प्रीमियम दे रहा है ये। ये प्रीमियम कैसे आया ना, point zero one zero two, पता है ना, हाँ सर, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करके आ गया। अब उसके बाद क्या होगा, number of contracts, number of contracts में कुछ कन्वर्ट नहीं करना, तो आंसर कितना हो गया, बीस कॉन्ट्रैक्ट बस। अब क्या करना है सर, डॉलर पचास हजार का एक कॉन्ट्रैक्ट, बीस कॉन्ट्रैक्ट, तो सर कैनेडियन डॉलर दस लाख कवर हो गया और वो आपको स्ट्राइक प्राइस पे खरीद लेंगे, तो इतना हमारा यूएस डॉलर जा रहा है। और अनकवर्ड कितना बचा सर, अनकवर्ड बचा दस हजार डॉलर, तो दस हजार डॉलर हम फॉरवर्ड रेट से, फॉरवर्ड रेट से खरीदेंगे। फॉरवर्ड रेट का कहाँ दिया है सर, फॉरवर्ड रेट से खरीदेंगे इस रेट से पॉइंट नाइन थ्री, ठीक है। अब प्रीमियम खास बात सुन, एक कैनेडियन डॉलर पर इतना प्रीमियम, तो इतने कैनेडियन डॉलर पर कितना डॉलर प्रीमियम, हमें तो डॉलर ही चाहिए था, बात बन गई। अच्छा क्वेश्चन ये वाला कर लेना भाई, ऐसे में तो रिवीजन क्या रेगुलर क्लास हो जाएगी। एटी वन छोड़ दो भाई, एटी वन मैंने उठाया था, अब वो है नहीं है, तो एटी वन की मैं बात नहीं करूँगा, हालांकि कॉल और पुट है तो वो आपको अच्छे से एटी वन में नहीं सर। एटी टू तो एटी टू यहाँ नहीं, एटी टू और आगे जाएगा। एक्चुअली ये इनवॉइसिंग का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, पर आगे करवा। कैंसलेशन।
सर ढाई घंटे हो गए हैं, क्या लगता है? सुनो, ऐसा नहीं है इसमें एनडीएफ मार्केट है, में लगेगा, नहीं हो पाएगा। अब मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो आज भी अपलोड ना करूं, सुन लो मेरी बात सुन लो, आप जान मत लो मेरी, या तो मैं आज अपलोड ना करूं, रोक दूं और कल फिर रिकॉर्ड करूं दो घंटे का, दो घंटे कम से कम अभी भी लगना है, दो घंटे और लगेंगे, सीधी सी बात, और फिर मैं ऐड करके कल अपलोड करूं, या फिर जितना हुआ है इसको यहीं अपलोड कर देता हूं। और क्योंकि कल मुझे बाहर जाना है, मैं एक्चुअली कल शाम को बाहर जाने वाला हूँ, इंदौर भोपाल साइड, तो भाई साहब कल सुबह पक्का है, पक्का है, पक्का प्रॉमिस, कल सुबह दो घंटे की रिकॉर्डिंग करके कल अपलोड कर दूंगा। जब तक आप ये देख लीजिए, आप ही की भलाई के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है? हाँ सर ऐसे ही करो, इसको आज अपलोड कर दीजिए और कल सुबह सुबह मतलब ग्यारह बजे से पहले सुबह उठकर मैं इसके कैंसिलेशन है, इसमें इसमें बचा कुछ नहीं है, अब कैंसिलेशन है और उसके बाद तो करेंसी ऑफ बोरिंग, फिर तो क्वेश्चन है रेसिडुअल वाले। और अच्छा भी ये वाला पार्ट जो ना लास्ट लास्ट पार्ट जो थर्ड पार्ट है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। उसकी वजह उसमें कुछ यूनिक क्वेश्चन आएंगे जिसमें आईसीएआई ने गलतियां किया है, रट्टा मारने वाले क्वेश्चन। पार्ट नंबर थ्री भी इंपॉर्टेंट है और रट्टा मारने वाले क्वेश्चन आपको लास्ट में देखकर जाने ही पड़ेंगे, ठीक है? ओके, तो दो घंटे की क्लास कम से कम रहेगी क्या? यस, कल दो घंटे की, पार्ट नंबर थर्ड आएगा। सॉरी, मेरी उम्मीद थी कि मैं सेकंड पार्ट में, अब मेरी हिम्मत खत्म हो गई है, कल सुबह देखते हैं पक्का, लेकिन जाने से पहले, क्योंकि फिर मैं दो तीन दिन के लिए बाहर हूँ, तो जाने से पहले मैं कल ग्यारह बजे से पहले पहले अपलोड कर दूंगा, जब तक दो घंटे की क्लास देख लीजिए। तो क्या ढाई घंटा हो गया। Thank you, bye bye. कल स्टार्ट करते हैं कैंसिलेशन।